हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। और आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कंपनी लॉ अमेंडमेंट सीरीज़। और कंपनी लॉ अमेंडमेंट सीरीज़ में हम लोग एक लेक्चर ऑलरेडी कर चुके हैं, the amendment in the meaning of listed company, और बहुत डिटेल में मैंने वो बता दिया है। और आज हम कंपनी लॉ अमेंडमेंट के ऊपर नेक्स्ट क्लास लेकर आए हैं और that is very very important for CS executive student. और जो CS professional के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट है एडवांस कंपनी लॉ के, उनके लिए ये वाली अमेंडमेंट सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं, ये जितनी भी मैं आपको अमेंडमेंट करवा रहा हूं, ये सारी की सारी अमेंडमेंट जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा, जितनी भी अमेंडमेंट्स अब जून 2021 के लिए हम कर रहे हैं, ये दो वजह से ये अमेंडमेंट है। एक तो हमारा आप सबको पता है कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 आ गया है, तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की वजह से बड़ी सारी अमेंडमेंट आई है। तो एक तो मुझे आपको ये वाली अमेंडमेंट कवर करवानी है। एक बेसिक सवाल, क्या कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है? हाँ जी, यस सर, एप्लीकेबल है। और मैं आपको बता दूं, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर जितनी भी अमेंडमेंट है, ICSI ने अपना एक सप्लीमेंट इशू किया है और ICSI ने अपना एक सप्लीमेंट इशू किया है। अगर मैं आपको शो करूं, this is the supplement of ICSI, और इस सप्लीमेंट में फॉर CS executive specially, और ये जो सप्लीमेंट है इसके अंदर देखिए 38 पेजेस का सप्लीमेंट है। और इस सप्लीमेंट के अंदर ICSI ने जितनी भी कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर अमेंडमेंट थी वो सारी की सारी कवर करी है। It means simple, ये बड़ा सिंपल हो गया आप समझना कि जितनी भी अमेंडमेंट कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 में आई हैं या उसकी वजह से आई हैं, वो सारी की सारी आपकी जून 21 के लिए एप्लीकेबल है, because this is the supplement issued by ICSI और this is applicable for June 2021 attempt. तो सर, और इस सप्लीमेंट में मैं आपको बता दूं, मोस्टली जो अमेंडमेंट है deals with the companies amendment act 2020, तो डेफिनेटली हमारे सिलेबस के लिए एप्लीकेबल है। और ये सारी अमेंडमेंट मैं आपको करवाने वाला हूं कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर क्या क्या चेंज आया है। और बच्चों, दूसरी जो कंपनी लॉ के अंदर जो दूसरी अमेंडमेंट कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अलावा आपको करनी है, that is there number of changes in rules, circulars and notification. तो ये तो एक अमेंडमेंट एक्ट है जिसकी वजह से बड़े सारे चेंज हुए हैं, लेकिन उसके अलावा रूल में भी चेंज आए हैं, कुछ नोटिफिकेशंस आई हैं, कुछ सर्कुलर्स आए हैं, तो उसकी वजह से भी बड़े सारे चेंजेस हैं। तो सर वो अगर आप देखना चाहें तो MC की वेबसाइट पे ये सब आपको अवेलेबल मिलेगा। तो अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, रूल्स के अंदर, सर्कुलर के अंदर ये सारे जो भी चेंजेस आए हैं ये सारे के सारे हम आपको करवाएंगे जो जो जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है। तो आपको एक बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी क्या, कि जून 2021 के लिए बेसिकली कंपनी लॉ में दो तरीके से अमेंडमेंट आ रखी है। The first one is companies amendment act 2020 की वजह से कुछ अमेंडमेंट है, और कुछ अमेंडमेंट किसकी वजह से है, rule, circular and notification. Is that okay with you? ICSI ने क्या किया, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की सारी अमेंडमेंट उठा ली, रूल, सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन की सारी अमेंडमेंट उठा ली, और उन्होंने अपना एक खुद का सप्लीमेंट बना दिया। और ये सप्लीमेंट आप लोग यहाँ पे देखते हैं और आप परेशान हो जाते हैं कि यार 38 पेज का 38 पेज का सप्लीमेंट आ गया, कैसे करें। लेकिन मैं आपको बता दूं ये सप्लीमेंट कुछ नहीं है, सारी AMENDMENTS कौन कौन सी हैं जो मैंने अभी आपको यहाँ दिखाया। कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की AMENDMENTS हैं और there certain changes in rule, circular and notification, तो इसकी वजह से कुछ चेंजेस हैं, तो उसी का सप्लीमेंट है और कुछ नहीं है। मैं आपको पूरा supplement as it is cover करा दूंगा जो ICSI ने इशू किया है, और सारी अमेंडमेंट हम एक एक करके कवर करेंगे। Is that okay? लेकिन ये बात बिल्कुल पता होनी चाहिए हम लोगों को कि एक तो हमें अमेंडमेंट कौन सी कवर करनी है, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की और रूल, सर्कुलर एंड नोटिफिकेशंस वाली। Hope it is clear with everyone. चलिए सर आगे बढ़ते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। सबसे पहले जो मैं आपको अमेंडमेंट कवर करवाऊंगा that would be companies amendment act 2020। कौन से अमेंडमेंट कवर कराएंगे आपको? कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की हम आपको अमेंडमेंट कवर कराएंगे। ये वाली अमेंडमेंट कवर करवाने के बाद फिर हम पहुंचेंगे रूल में, सर्कुलर में, नोटिफिकेशन में क्या आया है, क्या नया है, क्या गया है, वो सारी हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर मैं आपको बता दूं बड़ी सारी अमेंडमेंट है, बड़ी सारी अमेंडमेंट है, लेकिन जो मेजरली अमेंडमेंट है it deals with the fine penalties. तो सबसे पहली बात तो मैं बोलूंगा कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 से कुछ घबराने वाली बात नहीं है, कुछ you know that इतना मेजर कोई चेंज नहीं है, इतना कोई मेजर चेंज नहीं है, छोटी छोटी जगह चेंज है। और कहाँ चेंज है? फाइन पेनल्टीज में। लॉ मेकर ने फाइन पेनल्टीज को चेंज कर दिया है। Are you getting that? In the companies amendment act 2020 fine penalties बड़ी सारी चेंज हो गई है। तो सर सबसे पहले मैं, और बड़े सारे सेक्शन में फाइन पेनल्टी चेंज हुई है, तो मैंने क्या प्लान किया है, जितनी भी फाइन एंड पेनल्टीज के अंदर चेंज आया है मैं आपको वो एक सीरीज में आपको करवाऊंगा, in one series in one go सारी फाइन पेनल्टीज मैं आपको एक ही सीरीज में करा दूंगा, ताकि वो एक ही जगह आपको समझ में आए, नहीं तो you know that trouble हो जाएगा, आप समझ नहीं पाओगे हो क्या रहा है। तो सबसे पहली जो अमेंडमेंट मैं आपको लेकर आ रहा हूं that is changes in fine and penalties, तो वो सारी की सारी चीजें हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने पेनल्टीज के रिगार्डिंग तीन चीजें की हैं। अब इसको ध्यान से सुनिएगा एक मिनट जो मैं बोल रहा हूं। कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने पेनल्टीज के रिगार्डिंग तीन चीजें की हैं। सबसे पहले तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया है। बड़े सारे सेक्शंस में जो पहले पेनल्टीज थी उसको रिड्यूस कर दिया है, और कई जगह that is imprisonment का प्रावधान था, कई सेक्शन में क्या था, कई सेक्शन में इम्प्रिजनमेंट का प्रावधान था, तो इम्प्रिजनमेंट को हटा दिया गया है, इम्प्रिजनमेंट हटा दी गई है, और मैं आपको बताऊंगा फाइन हटा दिया गया है, फाइन भी रिमूव कर दिया गया है। Are you getting that? तो सर क्या किया है कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने, कुछ सेक्शन में तो पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया है, रिड्यूस मतलब 1000 रुपए की पेनल्टी है तो 500 कर दी है, और कुछ सेक्शन में इंप्रिजनमेंट बिल्कुल हटा दी है, और कुछ सेक्शन में फाइन हटा दी है, राइट। और कुछ जगह इन्होंने क्या कर दिया है, कुछ सेक्शन में कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया है पेनल्टीज का। अब आप बोलोगे सर डीक्रिमिनलाइजेशन क्या होता है, तो लिखिएगा डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब होता है conversion of fine into penalties.
Conversion of fine into penalties. तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने ये तीन काम किए हैं जहां तक पेनल्टीज के रिगार्डिंग सवाल है। तीन चीज़ें क्या क्या की हैं, एक तो बड़े सारे सेक्शन में फाइन को रिड्यूस कर दिया है, बड़े सारे सेक्शन में इंप्रिजनमेंट हटा दिया, कहीं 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 फाइन हटा दिया है, और तीसरा केस क्या कर दिया है, डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया है। और डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, फाइन को कन्वर्ट कर देना किसके अंदर, पेनल्टीज के अंदर। अब आप गौर से अगर देखें, कहीं पेनल्टी लिखा है, कहीं फाइन लिखा है, और कहीं यहाँ पे मैंने लिखा है कि फाइन कन्वर्ट हो गया कहाँ पे, पेनल्टी में। तो मैं एक छोटा सा इसके ऊपर एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि फ़ाइन और पेनल्टी में बेसिक डिफरेंस होता क्या है। वैसे तो फाइन और पेनल्टी के ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने बनाई हुई है, यूट्यूब पे अवेलेबल, आप चाहें तो देख सकते हैं, लेकिन अभी एक मिनट का छोटा सा, मैं बहुत डिटेल में नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा बता रहा हूँ फाइन और पेनल्टी में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि अगर अभी नहीं बताऊंगा ये तो ये जो पेनल्टीज आप समझ नहीं पाएंगे। तो जस्ट एक मिनट दीजिए मुझे, ध्यान से सुनना, फाइन और पेनल्टी में डिफरेंस क्या होता है, जरा ध्यान से सुनिएगा बच्चों। कंपनीज एक्ट में, अंडर कंपनीज एक्ट समझना इस बात को, कंपनीज एक्ट 2013 में बड़े सारे सेक्शन ऐसे हैं जहां पर ऐसा लिखा हुआ है, अगर आपने इस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन किया, क्या किया, अगर आपने सेक्शन को कॉन्ट्रावीन किया तो you are liable to penalty, कि आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। Are you getting that? और कई जगह ऐसा लिखा हुआ है कंपनीज एक्ट 2013 में कि अगर आपने इस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन किया, अगर आपने कंपनीज एक्ट 2013 के इस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन किया तो you are punishable with fine, you are punishable with fine और इम्प्रिजनमेंट। ध्यान से सुनना मेरी बात अब। तो कई सेक्शन में तो लिखा हुआ है कि आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी और कई सेक्शन में लिखा हुआ है कि you are punishable with fine और इम्प्रिजनमेंट। जहां जहां, ध्यान से सुनना इसको, क्योंकि सर जब तक आप ये नहीं समझोगे तो मैं आपको डीक्रिमिनलाइजेशन का क्या मतलब है नहीं समझा पाऊंगा। सुनिए ध्यान से, जहां जहां पूरे कंपनीज एक्ट में लिखा है कि you are liable to penalty, तो उसे बोला जाता है सिविल नॉन कंप्लायंस। क्या बोला जाता है उसे? Civil non compliance. और जहां जहां पूरे कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है कि you are punishable with fine, उसको बोला जाता है क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस। उसे क्या बोला जाता है? Criminal non compliance. और जहां जहां लाइबल टू पेनल्टी है और जहां जहां सिविल नॉन कंप्लायंस है, तो मैं बोलूंगा that is less strict. Why it is less strict? Because they are civil non-compliance, and I would say they are more strict. Why they are more strict? Because it is a criminal non-compliance. पूरे कंपनीज एक्ट में जहां जहां लाइबल टू पेनल्टी लिखा होगा उसे सिविल नॉन कंप्लायंस बोला जाएगा और पेनल्टी इंपोज करने की पावर आरओसी के पास है सेक्शन 454 में। और जहां जहां पूरे कंपनीज एक्ट में लिखा होगा पनिशेबल विद फाइन और इंप्रिजनमेंट, वो क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस है और वहां पर फाइन इंपोज करने की पावर स्पेशल कोर्ट के पास है और स्पेशल कोर्ट का सेक्शन कंपनीज एक्ट में लिख लो सेक्शन 435 है।
फोर्थ सेक्शन, सेक्शन 435 है। अब आप मुझे बस अब ध्यान से सुनिएगा, मुझे कोई बता सकता है पेनल्टी और फाइन में क्या फर्क हुआ? आप देखो एक बार ध्यान से सुनिए, पेनल्टी जहां जहां कंपनीज एक्ट में लिखा है लाइबल टू पेनल्टी वो लेस स्ट्रिक्ट है और पेनल्टी हमेशा आरओसी लगाएगा सेक्शन 454 में। जहां जहां कंपनीज एक्ट में लिखा है पनिशेबल विद फाइन, तो पनिशेबल विद फाइन और इंप्रिजनमेंट ये मोर स्ट्रिक्ट है, ये ज्यादा स्ट्रिक्ट है और हमेशा फाइन इंपोज करने की पावर स्पेशल कोर्ट के पास है अंडर सेक्शन 435। अब आप मुझे बताओ पेनल्टी ज्यादा स्ट्रिक्ट है या फाइन और इंप्रिजनमेंट ज्यादा स्ट्रिक्ट है? फाइन और इंप्रिजनमेंट ज्यादा स्ट्रिक्ट है because वो क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस के अंदर आ रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है? अब ध्यान से सुनो, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट ने क्या किया? कंपनीज, अब मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको, ध्यान से सुनिएगा तीनों चीजों का। अब एग्जाम्पल चल रहा है, Example number 1, companies amendment act 2020 ने क्या किया, कई सेक्शन में तो पेनल्टीज रिड्यूस कर दी, मतलब पेनल्टी रिड्यूस कर दी। एग्जाम्पल दे रहा हूं कैसे, लिखा था लाइबल टू पेनल्टी, क्या लिखा था? लाइबल टू पेनल्टी, मान लीजिए 10,000। तो कंपनीज एक्ट ने, ये बस एग्जाम्पल है, अभी डिटेल में डिस्कस थोड़ी देर में करेंगे। तो लिखा हुआ था लाइबल टू पेनल्टी, तो मैंने बोला इस अमेंडमेंट एक्ट ने बड़ी सारी पेनल्टी को रिड्यूस कर दिया। क्या कर दिया? रिड्यूस कर दिया। तो कई सेक्शन में पेनल्टी जैसे 10,000 थी उसको 1,000 कर दिया। आप मुझे बताओ, यानी पेनल्टी ही है लेकिन अब पेनल्टी रिड्यूस हो गई है, 10,000 से 1,000 हो गई है। तो that is example number 1। Example number 2, that is मैंने बोला कि फाइन और इम्प्रिजनमेंट रिमूव कर दिया, रिमूव मतलब पूरी तरीके से हटा दिए। तो लिखा हुआ था कहीं पे, मान लो कहीं पे लिखा हुआ था you are punishable with fine of 1 lakh rupee, of 1 lakh rupee. तो यहां पे लॉमेकर ने क्या किया, पनिशेबल विद फाइन, तो बोला हम आपका फाइन ही रिमूव कर रहे हैं, हम आपका फाइन ही रिमूव कर रहे हैं, यानी पनिशेबल विद फाइन पूरा फाइन हटा दिया है। यहाँ पे क्या किया, लाइफ पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया, और यहाँ पे क्या किया, पूरा का पूरा जो फाइन था वो हटा दिया है, या पूरी की पूरी जो इंप्रिजनमेंट थी वो हटा दी गई है। तो अब मैं आपको कैसे कैसे बताऊंगा ऐसे कौन कौन से सेक्शन है, हमारा पैटर्न कैसे रहेगा, ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पे लॉ मेकर ने पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया है, ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पे लॉ मेकर ने इंप्रिजनमेंट को और फाइन को रिमूव कर दिया है। रिड्यूस मतलब कम करना, रिमूव मतलब बिल्कुल हटा देना। क्या आपको मेरी दो बातें समझ में आ रही हैं? Are you getting what I am saying? No. आगे बढ़ते हैं सर। फिर तीसरा क्या है, डीक्रिमिनलाइजेशन। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब तीसरा क्या, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने क्या किया, डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ कर दिया, डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टीज कर दिया, मतलब fine, conversion of fine into penalties कर दिया। अब ध्यान से सुनो, मुझे बताओ इसका मतलब क्या हुआ, कि इसका मतलब ये हुआ जहां लो में ऐसा लिखा था that you are punishable, ऐसा लो में लिखा था you are punishable with fine of 1 lakh rupee. अब देखो अगर लो में कहीं ये लिखा था punishable with fine of 1 lakh rupees. तो लॉ मेकर ने क्या किया, बोला इसको हम हटा रहे हैं और अब हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं, you are liable to penalty of 1 lakh rupee, you are liable to penalty of 1 lakh rupee. कोई बता सकता है मुझे ये क्या हुआ यहाँ पे? डीक्रिमिनलाइजेशन का क्या मतलब? ध्यान से सुन लो इसको, पेनल्टी तभी समझ में आएगी। सर पेनल्टी को समझाने के लिए ऐसा नहीं 1 लाख से 10,000 हो गया, कॉन्सेप्ट को समझिए एक्चुअली हो क्या रहा है। सुनिए मेरी बात, डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब क्या होता है? Conversion of punishment, conversion of fine into penalty. तो जहां जहां सेक्शन में लिखा था you are punishable with fine of 1 lakh rupees, तो उसको लॉ मेकर ने कन्वर्ट करके क्या कर दिया, you are liable to penalty of 1 lakh rupee. कोई बताएगा इस चेंज की वजह से क्या हो रहा है? क्या मैं बोलूं पहले जो सेक्शन क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस हो रहा था, जो क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस माना जा रहा था उसे सिविल नॉन कंप्लायंस माना जाएगा। यानी आप मुझे बताओ जल्दी से, पहले यहां पर ये फाइन कौन इंपोज कर रहा था, बताना जरा, कोर्ट। लेकिन लॉ मेकर ने इसे डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया, यानी क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस को किस में कन्वर्ट कर दिया गया है, सिविल नॉन कंप्लायंस में। तो सर now यहां पर ये पेनल्टी इंपोज करने की पावर किसके पास आ गई है, आरओसी के पास। क्या मैं बोलूं डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब सिर्फ इतना है, लॉ मेकर ने ये बोला है जहां जहां हम ये कंसीडर कर रहे थे, दोबारा सुनना मेरी बात, डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब ये है, लॉ मेकर कहता है कि जहां जहां हम ये कंसीडर कर रहे थे कि ये क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस है, अब हम उसे क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस नहीं मानेंगे, अब हम उसे सिविल नॉन कंप्लायंस मानेंगे। अच्छा मुझे ये बताओ, क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस ना मान के सिविल नॉन कंप्लायंस मानेंगे, यानी पहले लॉ क्या था, मोर स्ट्रिक्ट रिगार्डिंग पेनल्टी, तो लॉ मेकर ने उसको क्या कर दिया है, लेस स्ट्रिक्ट। आप मुझे बताओ क्या जहां पे मोर स्ट्रिक्ट प्रोविजन थे क्या वहां पे लेस स्ट्रिक्ट लॉ मेकर ने प्रोविजन डाल दिए? यस। इसी को बोला जाता है क्या, decriminalisation of penalties. Are you getting the concept of de, मतलब क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस को लॉ मेकर ने सिविल नॉन कंप्लायंस में कन्वर्ट कर दिया है। अब आप मेरे से एक सवाल और पूछेंगे, <coughs> सर ये तो बता दो ये डीक्रिमिनलाइजेशन क्यों किया, क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस को सिविल नॉन कंप्लायंस में लॉ मेकर ने क्यों कन्वर्ट किया, राइट? अब ध्यान से सुनिएगा। अब आप मुझे बताओ जल्दी से एक बात, अगर डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टीज अगर हो गई, अगर डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टी हो गया, यानी क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस को सिविल नॉन कंप्लायंस में अगर कन्वर्ट कर दिया, तो मुझे बताओ जितने भी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट प्लेयर हैं, कॉर्पोरेट्स हैं, क्या उसमें ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं आ जाएगा? ज़्यादा कॉन्फिडेंस मतलब <coughs> ज़्यादा कॉन्फिडेंस, क्या लोग ये नहीं सोचेंगे यार हम कंपनी के अंदर हैं और अब कंपनी के अंदर क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस कम हो रहे हैं, सिविल नॉन कंप्लायंस बढ़ रहे हैं, और क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस के लॉ मेकर खुद किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, सिविल नॉन कंप्लायंस में। क्या जो बंदा कंपनी चला रहा है क्या उसके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा या नहीं आएगा? क्या वो और जील के साथ अपना काम करेगा नहीं करेगा अगर उसे पता चल जाए कि हमारे ऊपर पेनल्टीज कम हो रही हैं? Answer is yes. दूसरा, क्या बाहर से एफडीआई प्रमोट हो जाएंगी? आप मुझे बताओ, क्या बाहर के लोग जब इंडिया में आएंगे और उनको ये पता चलेगा कि भाई यहाँ पे तो पेनल्टीज कम लगती है इंडिया में, तो क्या बिजनेस करना उनके लिए आसान हो जाएगा? तो क्या इंडिया में एफडीआई प्रमोट नहीं हो जाएगी? Answer is yes. तीसरा, क्या स्टार्टअप्स प्रमोट नहीं होंगे? आज की डेट में लोग कंपनी क्यों नहीं बनाते मुझे बताओ? क्योंकि उन्हें पता है कंपनी बना ली तो जेल की सजा, फाइन की सजा, क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस की सजा, इसलिए लोग कंपनी बनाते ही नहीं है। लेकिन अगर लोगों को पता चल गया, सोच के देखिए, क्या लोगों को पता चल गया कि नहीं यार कंपनी बनाने के ऊपर भी, कंपनी बनाने के बाद भी नॉन कंप्लाइंस होगा तो डीक्रिमिनलाइजेशन हो चुका है और सिविल नॉन कंप्लाइंस ज़्यादा है और हमारे ऊपर पेनल्टीज कम है, तो क्या हमारे देश में स्टार्टअप इंक्रीज होंगे या नहीं होंगे? Answer is yes. और एक चीज़ और मुझे बताओ, क्या कोर्ट का बर्डन कम नहीं हो जाएगा? क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस को कौन एडजुडिकेट करता था? क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस के फाइन कौन इंपोज करता था बताना? कोर्ट। और पेनल्टी कौन इंपोज करता है बोलो? फाइन कौन इंपोज करता है? कोर्ट। और पेनल्टी कौन इंपोज करता है? आरओसी। तो सर क्या जो कोर्ट का बर्डन है क्या वो भी रिड्यूस हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? Answer is yes. तो लॉ मेकर ने इस बात को समझा और इन चार रीजन की वजह से आप बोल सकते हैं लॉ मेकर ने क्या कर दिया, डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया। Hope you understand what I am saying. अब एक बार जल्दी से कुछ भी स्टार्ट करने से पहले मुझे लगता है मैंने बहुत डिटेल में आपको पूरी कहानी समझा दी है और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपसे एक छोटा सा रिवीजन लेना चाह रहा हूँ आपसे, फटाफट बताइएगा अभी तक मैंने क्या बताया। कॉर्पोरेट <coughs> अभी हम आपको ये बोल रहे हैं कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने बड़ी सारी अमेंडमेंट की। अब कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने जो अमेंडमेंट की उसमें मेजर अमेंडमेंट किससे डील कर रही है? उसमें मेजर अमेंडमेंट डील कर रही है पेनल्टी से। तो पेनल्टी ठीक है। अब एक चीज बताओ, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने पेनल्टीज के रिगार्डिंग तीन चीजें क्या की, बस ये बता दो, बात खत्म, आगे बढ़ेंगे फिर। तो मैं बोलूंगा कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने पेनल्टीज के रिगार्डिंग तीन चीजें की। फर्स्ट बताओ, फर्स्ट एक तो पेनल्टी रिड्यूस कर दी भाई, क्या कर दी? पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया। अब हम लेक्चर 1 आज का लगाने वाले हैं, आज का लेक्चर 1 हम लगाने वाले हैं और इसके अंदर, इस लेक्चर 1 के अंदर मैं आपको क्या बताने वाला हूं, इस लेक्चर के अंदर मैं आपको क्या बताने वाला हूं पेनल्टीज के रिगार्डिंग, इसके अंदर ये बताने वाला हूं कि ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पे पेनल्टी रिड्यूस हो गई है। फिर एक और लेक्चर लगाने वाले हैं सर, लेक्चर नंबर 2, एक और लेक्चर लगाने वाले हैं सर, लेक्चर नंबर 2। और इस लेक्चर नंबर 2 के अंदर मैं आपको क्या बताने वाला हूं कि ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पर इंप्रिजनमेंट रिमूव हो गई है या फाइन रिमूव हो गया है। तीसरा, फिर एक और लेक्चर हम लोग लगाने वाले हैं लेक्चर नंबर 3, और उसके अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कौन कौन से ऐसे सेक्शन हैं जहां पे डीक्रिमिनलाइजेशन हो गया है, यानी fine has converted into penalty, यानी criminal non compliance converted into civil non compliance. तो that is the concept of Companies Amendment Act 2020 and Companies Amendment Act 2020 ने पेनल्टीज के रिगार्डिंग एक ड्रास्टिक चेंज कर दिया है। और क्या मैं बोलूँ, ये सारी चीज़ें हो गई है for ease of doing business, लोगों में कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, कॉर्पोरेट्स में कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, पेनल्टीज कम हो रही हैं, लोग खुले दिल से काम कर पाएंगे। यस। और सर क्या हमारे देश में जब ज़्यादा कॉर्पोरेट बढ़ेगा तो क्या COMPANY SECRETARY का प्रोफेशन और ग्रो करेगा? Answer is yes. तो that is all about the reason behind the amendments under the penalties. Are you getting?
तो सर सिर्फ अमेंडमेंट इन the penalty का मतलब ये नहीं है 1 लाख की पेनल्टी 10,000 हो गई, हम लोग पढ़ लेते हैं। Sir you have to understand the logic and reason behind that. Hope it is okay with you. चलिए सर, तो मुझे बताओ सर <coughs> आज का जो लेक्चर 1 है वो मैं क्या बताने वाला हूं आपको। तो आज का लेक्चर नंबर 1 मैं आपको बता रहा हूं कौन कौन से सेक्शन ऐसे हैं जहां पर लॉ मेकर ने पेनल्टीज को रिड्यूस कर दिया है। तो फटाफट चलते हैं आगे और देखते हैं ध्यान से। देखिए सर <coughs> लिखना शुरू कर दो भाई। मेरे जो लेक्चर आप देखेंगे सर, हमारी एक हैबिट है, हम क्लास में फॉलो करते हैं और अब आप वीडियोस में भी फॉलो करेंगे ऑनलाइन। और वो हैबिट ये है, जब भी आप वीडियो देखें, मेरी बात सुने, एक एक चीज़ नोट करनी है। ये नहीं कि बस सुन लिया, सुनने से कुछ नहीं होगा sir, you have to note down each and everything. तो सर रिडक्शन ऑफ पेनल्टी की बात हो रही है, कहाँ कहाँ रिडक्शन पेनल्टीज में कहाँ कहाँ रिडक्शन हुआ है, ध्यान से समझते हैं। देखिए the first one, section 64, section 64 alteration of capital. और आपको पता होना चाहिए, you should know that जहां जहां कंपनी कैपिटल को ऑल्टर करती है तो you know that <coughs> capital को जब भी ऑल्टर किया जाता है, increase in authorise capital, conversion of share into stock, diminution of share capital, you know that number of things. तो जहां जहां कैपिटल ऑल्टर की जाती है तो वहां वहां सेक्शन 64 बोलता है कि आपको जैसे ही कैपिटल को आप ऑल्टर करेंगे तो आपको 30 डेज में आरओसी को एक फॉर्म फाइल करना है SS7। कौन सा फॉर्म फाइल करना है? SH7। और अगर आपने फॉर्म फाइल नहीं किया तो पेनल्टी लगेगी। अब ध्यान से सुनिएगा, मैंने इस क्या बना हुआ है, ये कैसे बनाया हुआ है, कंपनी के ऊपर कितनी पेनल्टी लगेगी ध्यान से देख लो, ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर कितनी पेनल्टी लगेगी, is that. अच्छा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पेनल्टी की बात हो रही है, अभी ना कोई फाइन की बात हो रही है ना कोई इंप्रिजनमेंट की बात हो रही है, वो नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे फाइन इंप्रिजनमेंट कहाँ रिमूव हुई है। अभी हम सिर्फ पेनल्टी की बात कर रहे हैं। अच्छा एक बात बताओ, अगर हम पेनल्टी की बात कर रहे हैं तो can we say this is civil non compliance? Answer is yes. और एक बात दोबारा, सिविल नॉन कंप्लायंस के अंदर कौन इंपोज करेगा पेनल्टी? आरओसी। कौन सा सेक्शन? 454। तो सेक्शन 64, अगर आप SS7 ROC को फाइल नहीं करते within how many days? Within 30 days. तो सर कंपनी के ऊपर पेनल्टी पहले 1000 रुपये थी और अब पेनल्टी हो गई है 500 रुपये पर डे। पहले पेनल्टी कितनी थी? 1000 रुपये पर डे। अब पेनल्टी कितनी हो गई है? 500 रुपये पर डे। लेकिन 500 500 लग लग के मैक्सिमम पेनल्टी कितनी लगेगी? 5 लाख रुपए। मतलब 500 रुपये जिंदगी भर नहीं लगेगी, 500 500 लग लग के एक मैक्सिमम कैप लगा दी है कि 500 500 लग लग के 500 से 1000 होगा, लेकिन 500 500 कर करके आपकी पेनल्टी 5 लाख के ऊपर नहीं लग सकती। और जितने भी ऑफिसर इन डिफॉल्ट है उनके ऊपर पहले पेनल्टी कितनी थी? 1000 रुपये पर डे, लेकिन अब पेनल्टी कितनी हो गई है? 500 रुपये पर डे। मुझे बताओ पेनल्टी कितनी रिड्यूस हो रही है? 1000 से 500, कंपनी के ऊपर भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी। लेकिन ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर एक खास बात है, इनकी मैक्सिमम कैप कितनी है? 1 लाख रुपए। Is that so? Absolutely. आगे बढ़ते हैं। Section 92, section 92 very important, it deals with annual return. और annual return you know that आपको <coughs> जैसे ही एजीएम होगी सबको पता है उसके 60 दिन के अंदर हमें एनुअल रिटर्न फाइल करनी पड़ती है। कौन से फॉर्म में? MGT 7 के अंदर। और अगर कंपनी ने MGT 7 file नहीं किया तो कंपनी तो कंपनी के ऊपर और ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे कितनी पेनल्टी है? तो पहले कंपनी के ऊपर पेनल्टी थी 50,000, अब कितनी हो गई है 10,000। पहले ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे पेनल्टी थी 50,000, अब कितनी हो गई है 10,000। और सर डेली फाइन 100 रुपये लगेगा, ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी डेली फाइन 100 रुपये लगेगा, लेकिन 100 रुपये लग लग के मैक्सिमम कैप कितनी है 2 लाख रुपए, और that is officer in default की जो मैक्सिमम कैप कितनी है 50,000। याद कर लो सर, और ये साथ में लिखा हुआ है जून के लिए एप्लीकेबल है, don't worry for that. एक बार याद कर लेते हैं। <coughs> एनुअल रिटर्न फाइल नहीं की तो company and officer in default के ऊपर, दोनों के ऊपर पहले पेनल्टी 50,000 थी, अब कितनी रिड्यूस करके कितनी कर दी है 10,000 10,000। और उसके बाद अगर आपने फिर भी फाइल नहीं किया तो ये तो वन टाइम फाइन है, उसके बाद डेली फाइन लगना स्टार्ट हो जाएगा 100 रुपये डेली, कंपनी पे भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी। लेकिन कंपनी की मैक्सिमम कैप है 100-100 रुपये कर करके आपके ऊपर पेनल्टी 2 लाख के ऊपर नहीं लगेगी। एंड जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट की जो लिमिट है वो 50,000 रुपीज़ है। Is that okay with you now? आगे बढ़ते हैं सर, आसान आसान है, ये याद करना है भाई, that is very very important, paper में आ सकता है। Drastic change in the penalties. Section 117 MGT 14, आपको पता होगा बड़े सारे केस ऐसे हैं जहां पे 30 दिन के अंदर अंदर आरओसी को MGT 14 file करना होता है। जब भी कभी SR पास होता है, आपने पढ़ा होगा section 117 of the companies act 2013, जब भी कभी स्पेशल रेजुलेशन पास होगा उसके 30 दिन में MGT 14 file होगा। और भी बड़े सारे मैटर ऐसे हैं जिसके लिए MGT 14 file होता है। अगर कंपनी ने MGT 14 30 दिन में फाइल नहीं किया तो क्या? तो लो मेकर कहते हैं पहले ये वाली पेनल्टी कंपनी पे है, ये वाली पेनल्टी ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे है। पहले कंपनी पे पेनल्टी लगती थी 1 लाख, अब लगेगी 10,000। ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर पहले पेनल्टी लगती थी 50,000, अब लगेगी 10,000। और डेली फाइन लगेगा, मतलब 10,000 के बाद डेली फाइन लगेगा 100 रुपये पर डे, और ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे भी लगेगा 100 रुपये पर डे। लेकिन कंपनी की मैक्सिमम कैप है 2 लाख रुपये और ऑफिसर इन डिफॉल्ट की मैक्सिमम कैप है 50,000 रुपीज़। तो that is I think simple है, बहुत सिंप्लीफाइड लिखा हुआ है, तो आप इसको देख सकते हैं, याद कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 137 सर, सेक्शन 137 AOC 4। और आपको पता ही होगा जैसे ही कंपनी AGM कराती है तो हम सबको पता है उसके 30 दिन के अंदर अंदर कंपनी को ROC को एक फॉर्म फाइल करना पड़ता है। उस फॉर्म का नाम क्या है AOC 4। और कंपनी ने अगर AOC 4 file नहीं किया तो कंपनी पे पेनल्टी लगी। अब इसको ध्यान से सुन लीजिएगा। तो लो मेकर कहता है कंपनी के ऊपर पेनल्टी लगेगी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे पेनल्टी लगेगी। इसको ध्यान से सुनिए, company and officer in default के ऊपर दोनों पे पेनल्टी लगेगी 10,000 rupees one time fine and 100 रुपये डेली कंपनी पे भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी। लेकिन कंपनी की मैक्सिमम कैप 2 लाख रुपए है एंड इसकी maximum cap that is 50,000 rupees है। तो क्या मैं बोलूँ 137 की पेनल्टी और can we से, और ये वाली पेनल्टी सेम ही है, ये वाली पेनल्टी सेम ही है। देखो 10,000 100 2 लाख, 10,000 100 2 लाख, 10,000 100 2 लाख और ये 50,000। तो क्या मैं बोलूँ सेक्शन 117 और सेक्शन 137 की जो पेनल्टीज है एज it is same ही है। आगे बढ़ते हैं सर, ऑडिटर।
आप सबको पता है कि ऑडिटर रिजाइन कर सकता है, उसकी मर्जी है, और अगर ऑडिटर ने बेटा रिजाइन किया तो उसे एक फॉर्म फाइल करना पड़ता है रेजिग्नेशन के लिए ADT 3, और अगर उसने फाइल नहीं किया तो उसके ऊपर क्या फाइन है, अब ध्यान से सुनिए इसको क्या है। तो लॉमेकर कहता है अगर ऑडिटर ने ADT 3 file नहीं किया तो उसके ऊपर फाइन, उसके ऊपर पेनल्टी लगेगी, सॉरी फाइन बोल रहा हूँ, उसके ऊपर क्या लगेगी, पेनल्टी लगेगी। और पेनल्टी मैं बोल रहा हूँ तो इसका मतलब क्या, सिविल नॉन कंप्लाइंस कौन लगाएगा पेनल्टी, ROC कौन से सेक्शन में, 454 में। तो सर ऑडिटर के ऊपर पेनल्टी लगेगी 50,000 रुपये और उसका जो रेमुनरेशन है which ever is less. मान लो ऑडिटर का रेमुनरेशन था 1 लाख रुपए और पेनल्टी है 50,000, तो लॉमेकर कहता है अगर आपने ADT 3 file नहीं किया तो आपके ऊपर कितनी पेनल्टी लगेगी, या तो 50,000 और जितना आपका रेमुनरेशन है which ever is less. तो सर 50,000 <coughs> और आपका रेमुनरेशन 1 लाख, तो दोनों में छोटा कौन, 50,000 और 1 लाख में छोटा कौन, 50,000। तो सर ऑडिटर के ऊपर पेनल्टी लगेगी that is 50,000 rupees. <coughs> अच्छा उसके बाद अब आपके ऊपर पेनल्टी लग गई है, सर समझना मेरी बात, लेकिन क्या आपने ADT 3 file नहीं किया तो इसका मतलब ये थोड़ी ना हुआ कि आपने 50,000 की पेनल्टी दे दी तो आपको लॉ का कंप्लाइंस आपका नहीं रहेगा। तो लॉमेकर कहता है 50,000 और remuneration which ever is less, ये तो वन टाइम पेनल्टी है, उसके बाद भी ADT 3 file नहीं किया तो आपके ऊपर फाइन लगेगा 500 रुपये डेली का। लेकिन ये 500 रुपये डेली लग लग के मैक्सिमम लिमिट कितनी है, लॉमेकर कहता है पहले था 5 लाख रुपए, अब रिड्यूस करके कर दिया 2 लाख रुपए। यहाँ पे रिडक्शन इन पेनल्टीज कितनी, कहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, ये 50,000 और रेमुनरेशन ये सेम है, 500 रुपये पर डे सेम है। यहाँ पे पेनल्टी में कहाँ रिडक्शन आ रहा है, मैक्सिमम कैप पहले 5 लाख थी, अब मैक्सिमम कैप 2 लाख है, तो क्या ये भी पेनल्टी के अंदर रिडक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है? Answer is yes. अच्छा एक चीज बताओ, यहाँ पे पेनल्टी सिर्फ किसके ऊपर लग रही है, ना कंपनी पे ना ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर, यहाँ पे पेनल्टी सिर्फ ऑडिटर पे लग रही है। और कौन से ऑडिटर पे लग रही है, जिसने ADT 3 file नहीं किया। Hope you understand. तो सर यहाँ पे पेनल्टी कंपनी पे नहीं लग रही, ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे नहीं लग रही, यहाँ पे पेनल्टी लग रही है बच्चों ऑडिटर के ऊपर जिसने ADT 3 file नहीं किया। तो that is all about section 140। <coughs> Penalty कहाँ कहाँ रिड्यूस हुई है। नेक्स्ट 165। आप सबको पता है कि एक बंदा मैक्सिमम 20 कंपनी में डायरेक्टर बन सकता है, राइट। और वो जो डायरेक्टरशिप है that is given over there under section 165। तो नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप के ऊपर हम बात कर रहे हैं। और पहले ये था कि अगर आप 20 कंपनी से ज़्यादा डायरेक्टर बनते हैं तो आपको डेली का फाइन लगेगा 5,000 रुपये पर डे, लेकिन ये पेनल्टी रिड्यूस करके कर दी गई है। अब आपके ऊपर डेली फाइन लगेगा 2,000 रुपीज़ पर डे। कितना लगेगा? 2,000 रुपीज़ पर डे। और ये मैक्सिमम कैप कितनी है? 2 लाख रुपीज़। और ये पेनल्टी ना ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे है ना कंपनी पे है, ये उस डायरेक्टर के ऊपर है पेनल्टी सिर्फ और सिर्फ जिसने सेक्शन 165 का कॉन्ट्रवेंशन किया है।
Hope you understand, जिसने 165 का कॉन्ट्रवेंशन किया है। तो I would say that is something simple. और these are the section जहाँ पे पेनल्टी रिड्यूस हो गई है। मैं आपको बता दूं ये बहुत सिंप्लीफाइड करा दिया मैंने आपको। आप अगर कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 उठाएंगे तो सर इस तरीके से फिगर आउट करना बहुत मुश्किल है। I am telling you, मेरे को बड़ा टाइम लगा है और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप खुद फिगर आउट करें, तो इसको बहुत सिंप्लीफाइड मैंने कर दिया है। Is that okay? तो सर ये रहा आपका कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर जहां जहां पेनल्टीज में रिडक्शन हुआ है। अब आप मुझे बताओ अगले लेक्चर के अंदर मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, एक बार इसकी भी झलक देख लेते हैं। अगले लेक्चर के अंदर मैं बताऊँगा कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट ने जहां जहां पेनल्टी रिड्यूस की है वो बता दी। तो I think 6-7 section बताई, ये सारी अमेंडमेंट थी और आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है। और अब नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कौन कौन से सेक्शन में, और ये बड़े सारे हैं, ये बड़े सारे हैं और मैंने इसका प्रॉपर बना लिया है, don't worry. और कहाँ कहाँ सेक्शन में इंप्रिजनमेंट हट गई है और कहाँ कहाँ फाइन हट गया है, तो इसके बारे में बात करेंगे। एंड the most important, कहाँ कहाँ डीक्रिमिनलाइजेशन हुआ है। तो आने वाले लेक्चर का वेट कीजिए और ये सारी इसकी सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे उसके अंदर। होपफुली आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी जो मैंने बनाई है, और जो कॉन्सेप्ट आपको सिखाए हैं वो भी बड़े अच्छे लगे होंगे, और बड़े यूनिक कॉन्सेप्ट हम आपके लिए लेकर आएंगे जो आपने पूरे यूट्यूब पे कहीं पे भी नहीं देखे होंगे, बिलीव मी। चलिए सर आज के लिए इतना ही, and rest of the thing we discuss in the next video. Thank you very much. Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? और हम लोग कर रहे थे amendments related to the penalties. और लास्ट क्लास में अगर आप लोगों को याद हो मैंने आपको बताया था कि कौन कौन सी ऐसी जगह हैं जहाँ पे पेनल्टी रिड्यूस हो गई हैं। तो लास्ट क्लास अगर आपने पेनल्टीज रिलेटेड अमेंडमेंट की नहीं देखी तो पहले उसे जरूर देखिएगा, उसके बाद ही ये वाली क्लास देखिएगा। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि पेनल्टीज और फाइन में क्या डिफरेंस होता है और न्यू कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने क्या क्या पेनल्टीज के अंदर चेंज कर दिया। और आज लास्ट क्लास में बताया था कि कहाँ कौन कौन से ऐसे सेक्शन है जहाँ पे पेनल्टी रिड्यूस हो गई है। आज बताने जा रहा हूँ वो सेक्शन, फटाफट नोट कीजिएगा, वो सेक्शन जिन सेक्शन के अंदर इम्प्रिजनमेंट बिल्कुल रिमूव कर दी गई है। मतलब जहां इम्प्रिजनमेंट मान लीजिए 1 साल थी, 2 साल थी, 3 साल थी, व्हाटएवर, अब लॉ मेकर ने उसे जीरो कर दिया। क्या मैं बोलूँ इम्प्रिजनमेंट हटा दी है, तो लॉ मेकर ने एक राहत दी है कॉर्पोरेट वर्ल्ड को बहुत बड़ी, ये बड़े सारे सेक्शन से इम्प्रिजनमेंट हटा दी गई है। तो अब देखते हैं, चेक करते हैं कि कौन कौन से ऐसे सेक्शन है जहां से इम्प्रिजनमेंट रिमूव कर दी गई है। तो एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले सेक्शन, अगर हम बात करें सेक्शन 8 की, और section 8 that is section NGOs, non profit organisation, कुछ कंपनीज होती हैं। तो ये था पहले कि सेक्शन 8 के अंदर there was a provision कि अगर आप सेक्शन 8 कंपनी बनाते हो, सेक्शन 8 के प्रोविजन को कॉन्ट्रावीन करते हो, तो देखो क्या लिखा हुआ है, director and every officer of the company who is in default shall be punishable with imprisonment of 3 years। तो सर ये जो 3 साल की इंप्रिजनमेंट है, न्यू प्रोविजन, देखो ये ओल्ड प्रोविजन से न्यू प्रोविजन में आ रहा है, और लॉ मेकर ने क्या किया कि जो इंप्रिजनमेंट है ये हटा दी है और बाकी फाइन सेम है, that is fine 25,000 minimum, maximum 25 lakh, और ये बहुत हट जाएगा। बहुत क्यों हट जाएगा? The reason being because imprisonment हट गई है। तो नया प्रोविजन क्या बना, director and every officer in default. पहले क्या था, 3 साल की जो इंप्रिजनमेंट थी, अब 3 साल की इंप्रिजनमेंट को डिलीट कर दिया गया है। तो that is an amendment. बाकी पेनल्टी बिल्कुल, बाकी फाइन बिल्कुल सेम है।
और यहाँ पे पेनल्टी सॉरी इम्प्रिजनमेंट हटा दी गई है, फाइन रिमेन सेम, और क्या हटा दिया गया है, इम्प्रिजनमेंट हटा दिया गया है। तो that is section 8। Section 8 वो एनजीओ के रिगार्डिंग था। सेक्शन 8 कंपनी, अगर आप सेक्शन 8 कंपनी का डिफॉल्ट करते हो, उनके प्रोविजन का डिफॉल्ट करते हो, तो पहले director and officers of the company के ऊपर इम्प्रिजनमेंट था, बट अब इम्प्रिजनमेंट हटा दिया है। आज हम सिर्फ कौन से सेक्शन के ऊपर बात करेंगे? आज हम सिर्फ इन सेक्शन के ऊपर बात करेंगे जिन सेक्शन के अंदर लॉ मेकर ने इम्प्रिजनमेंट को हटा दिया गया है। Is that okay with you? तो that is all about section 8। Now <coughs> section 26 और सेक्शन 26 मैटर, अगर आपने और सेक्शन, अब मैं थोड़ा थोड़ा आपको ये भी बताता रहूंगा कि सेक्शन में क्या लिखा हुआ है। सेक्शन 26 ये बोलता था कि अगर आपने प्रोस्पेक्टस में मिस स्टेटमेंट लिख दिया और आपने कुछ गलत सलत प्रोस्पेक्टस में लिख दिया और फिर भी प्रोस्पेक्टस को आपने इशू कर दिया नोइंगली, तो इन that very case आपको पता है प्रोस्पेक्टस में गलत लिखा हुआ है, फिर भी आपने प्रोस्पेक्टस इशू कर दिया। तो लॉ मेकर बोलता था every person who is knowingly a party to the issue of such prospectus, जिस भी व्यक्ति को ने उस प्रोस्पेक्टस को इशू करने और उस प्रोस्पेक्टस को इशू करने में अलाउड किया और उसे पता है कि उसमें गलत लिखा हुआ है, तो उस व्यक्ति के ऊपर मैक्सिमम 3 साल की इंप्रिजनमेंट की सजा थी, और मैक्सिमम मतलब अप टू 3 ईयर की इंप्रिजनमेंट थी। लेकिन अब ये इंप्रिजनमेंट हट गई है और न्यू प्रोविजन में फाइन रिमेन सेम, आप देख सकते हैं मिनिमम फाइन 50,000 रुपये लगेगा, मैक्सिमम फाइन 3 लाख रुपए लगेगा, और बोथ वाला प्रोविजन हट जाएगा क्योंकि इंप्रिजनमेंट हट गई है। तो क्या मैं बोलूँ यहाँ से भी न्यू प्रोविजन के अंदर इंप्रिजनमेंट हटा दी गई है। तो that is all about section 26। Next, और देखिए लिखा हुआ है साफ साफ जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है, जो जो बता रहा हूँ सब जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है। सेक्शन 40, जब भी पब्लिक कंपनी पब्लिक इशू लेकर आती है तो उसे लिस्ट कराना मैंडेटरी है। सेक्शन 40 बोलता है जब भी कोई पब्लिक कंपनी पब्लिक इशू लेकर आएगी तो उसे अपने शेयर को लिस्ट कराना क्या है, मैंडेटरी है। और अगर आपने उन प्रोविजन को डिफॉल्ट किया जो सेक्शन 40 में लिखा हुआ है, तो ओल्ड प्रोविजन में लिखा था every officer of the company who is in default shall be punishable with imprisonment of maximum 1 year। और सर ये imprisonment यहाँ पे हट गई है, and in that very case fine क्या था, मिनिमम 50,000 मैक्सिमम 3 लाख। तो again I would say imprisonment यहाँ पे भी रिमूव कर दी गई है। इंप्रिजनमेंट यहाँ पे कितनी थी, company sorry officer in default के ऊपर 1 ईयर की, और यहाँ पर भी 1 ईयर की इंप्रिजनमेंट को हटा दिया गया है। हम वो section again I would say अभी सिर्फ हम वो सेक्शन, जैसे लास्ट क्लास में लास्ट लेक्चर में मैंने सिर्फ वो सेक्शन आपको बताई थी जहां से पेनल्टी रिड्यूस कर दी गई है 1 लाख से 50,000 याद हो तो। और आज हम कौन से सेक्शन बता रहे हैं आपको, आज हम वो सेक्शन बता रहे हैं जहां से इंप्रिजनमेंट बिल्कुल बिल्कुल हटा दी गई है। तो डेफिनेटली सीक्वेंस में बता रहा हूं सब कुछ। तो that is section 40 is all about imprisonment, यहाँ पे भी 1 साल की कम कर दी गई है, अब इंप्रिजनमेंट नहीं है sir. Is that okay? Now sir section 68, you know that buyback of share, और कंपनी बायबैक कर सकती है। और हम जब बायबैक का टॉपिक आता है सेक्शन 68, तो हम ये बोलते हैं दैट <coughs> तीन सेक्शन हैं, 68, 69, 70, और कंपनी लिस्टेड है तो सेबी के रेगुलेशंस भी एप्लीकेबल होती हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is buyback of shares and securities. और हम ऐसा बोलते हैं कि बायबैक कंपनी करती है, प्रमोटर नहीं, और बायबैक करने के बाद शेयर कैंसिल होते हैं, ट्रांसफ़र नहीं। तो बायबैक जब भी आता है ये लाइन बोलनी बेहद ज़रूरी है। और सेक्शन 68 बोलता है कि अगर आपने सेक्शन 68 बायबैक के प्रोविज़न का कॉन्ट्रावेंशन किया तो every officer of the company who's in default, again old provision new provision इसे देखते रहिएगा, shall be punishable with imprisonment of 3 year और फाइन 1 लाख, मैक्सिमम फाइन 3 लाख और बोथ। और मैं आपको बता दूं न्यू प्रोविज़न में भी ये फाइन हट गया है, सॉरी इम्प्रिजनमेंट हट गई है, तो यहाँ पर भी 68 में से इम्प्रिजनमेंट के प्रोविज़न हटा दिए गए हैं। बाकी मैं बोलूँगा ये सेक्शन आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, इन सेक्शन को याद करके कि यहाँ पे इम्प्रिजनमेंट हट गया है। पेनल्टी अगर आपको ऑलरेडी फाइन पेनल्टी ऑलरेडी याद है तो बस आपको इम्प्रिजनमेंट हटा देना है, तो याद करना भी आसान है, इसलिए इसको सीक्वेंस में ही बताया जा रहा है। तो 68 बायबैक, इम्प्रिजनमेंट यहाँ पे पहले कितनी थी, 3 साल की, तो वो इम्प्रिजनमेंट हटा दी गई है। Now section 128 that is books of account. और आपको पता है सेक्शन 128 के अंदर कंपनी के MD, WTD ये सारे लोग ऑथराइज होते हैं कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने के लिए। तो who maintain books of account, एक क्वेश्चन उठता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट कौन मेंटेन करता है, तो हम बोलते हैं कंपनी का MD, company का होल टाइम डायरेक्टर, कंपनी का CFO। These people are required to maintain books of account. और अगर इन लोगों ने सही तरीके से as per section 128 books of account सही तरीके से मेंटेन नहीं किया तो अगेन इनके ऊपर इंप्रिजनमेंट कितनी थी, 1 साल की, फाइन कितना था 50,000, मैक्सिमम फाइन कितना था 5 लाख और both. Again I would say imprisonment यहाँ पे भी हट गई है एंड डेफिनेटली न्यू प्रोविजन में जो इम्प्रिजनमेंट है 1 ईयर अब नहीं है, यानी अभी अब इनके ऊपर सिर्फ और सिर्फ फाइन है और fine remain same, minimum 50,000 maximum 5 lakh रुपए। किसके ऊपर, MD, WTD, CFO, क्योंकि these people are required to maintain books of account as per section 128। तो that is the provision जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है। सेक्शन 147 ऑडिटर के रिगार्डिंग प्रोविजन, और देखिए क्या बोल रहे हैं ऑडिटर के regarding, punishment for contravention if any of the provision section 139 से लेकर सेक्शन 146। अगर किसी ने भी 139 से लेकर 139 to 146, you know auditor related provision है, तो किसी ने भी अगर 139 से लेकर 146 तक के प्रोविजन का कॉन्ट्रावीन किया तो 147 के अकॉर्डिंग देखो क्या लिखा है, old provision new provision, every officer of the company who is in default shall be punishable with what, imprisonment up to 1 year. And again I would say new provision में imprisonment हटा दी गई है और फाइन मिनिमम कितना है 10,000 रुपये, मैक्सिमम कितना है 1 लाख रुपये, और ये बोथ नहीं आएगा, बोथ क्यों नहीं आएगा क्योंकि imprisonment तो हटा दी गई है। तो that is इस सेक्शन में से भी लॉ मेकर ने imprisonment हटा दी गई है। तो अब यहाँ पर जो भी व्यक्ति 139 से 146 के कॉन्ट्रावेंशन करते हैं तो every officer of the company who is in default shall be punishable with fine कितना, मिनिमम 10,000 रुपये, मैक्सिमम 1 लाख। इंप्रिजनमेंट जो हुआ करती थी that would be removed, that has been removed over there. तो that is section 147 is all about the provision related to the Auditor. Section 167 the vacation of office of director, और इसमें क्या लिखा हुआ है, if a person function as a director even when he knows that he the office vacate. अगर कोई भी सेक्शन 167 अगर किसी को पता है कि वो ऑफिस वेकेट कर चुका है तो उसे ऑफिस में नहीं आना चाहिए, उसे डायरेक्टर का काम नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को पता है, 167 बोलता है कि अगर किसी भी पर्सन को ये पता है कि वो वेकेट कर चुका है ऑफिस, डायरेक्टर के प्लेस को, डायरेक्टर के ऑफिस को, तो उसे डायरेक्टर के पद पे आके काम नहीं करना चाहिए, कोई भी एक्शन नहीं लेना चाहिए। और अगर आप ले रहे हो तो सच पर्सन, कौन सा पर्सन जो एक्ट कर रहा है as a director, punishable with imprisonment of 1 year और fine minimum 1 lakh maximum 5 lakh, and I would say imprisonment यहाँ पे भी हटा दी गई है। तो imprisonment of 1 year has been removed even from that section, और उस व्यक्ति के ऊपर अब सिर्फ फाइन लगेगा कितना, 1 लाख रुपी। अच्छा एक चीज बताओ, लिखा हुआ है punishable with fine, last class में बताया था, लिखा क्या हुआ है, he is punishable with fine. पहले क्या लिखा था, पनिशेबल, देखो पहले क्या लिखा था, पनिशेबल विद इंप्रिजनमेंट और फाइन। पहले क्या लिखा था, पनिशेबल विद इंप्रिजनमेंट और फाइन। इंप्रिजनमेंट भी लग सकती है या फिर फाइन भी लग सकता है, लेकिन अब क्या लिखा है, imprisonment sorry punishable with imprisonment हट गया, क्या लिखा है सिर्फ पनिशेबल विद फाइन। तो अभी भी ये वैसे वर्ड पनिशेबल लिखा हुआ है, तो I would say अभी भी ये क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस है। याद है बताया था लाइबल टू पेनल्टी होता है तो सिविल नॉन कंप्लायंस होता है, पनिशेबल विद फाइन होता है तो क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस होता है। लेकिन इसमें फायदा क्या हो रहा है कॉर्पोरेट के अंदर, कॉर्पोरेट्स का, कि इंप्रिजनमेंट हटा दी गई है। तो that is. तो अगला जो प्रोविजन है वो है सेक्शन 242 243 के रिगार्डिंग, और section 242 243 deals with operation and mismanagement. तो सेक्शन 242 क्या कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा। Section 242 power of tribunal, contravention of the order of NCLT relating to alteration in MOA and AOA। हुआ क्या, मैं आपको समझा दूं इसके अंदर what happen. आपको पता है सेक्शन 242 अगर कंपनी में ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट चल रहा है तो सेक्शन 241 के अंदर मेंबर कंप्लेन कर सकते हैं NCLT को कि प्लीज बचा लो ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट से। तो NCLT operation mismanagement को बचाने के लिए सेक्शन 242 में ऑर्डर दे सकता है। अब जब NCLT section 242 में ऑर्डर देगा तो एक बहुत बड़ी लिस्ट है कि सेक्शन 242 में NCLT क्या क्या ऑर्डर दे सकता है ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट को रोकने के लिए। उसमें से एक ऑर्डर है, इसमें से एक ऑर्डर है NCLT operation mismanagement को रोकने के लिए मेमोरेंडम आर्टिकल में चेंज कर सकता है। तो अगर NCLT ने मेमोरेंडम आर्टिकल के अंदर अगर ऑर्डर दिया है चेंज करने का तो वो चेंज आपको करना पड़ेगा। तो सर NCLT के उस ऑर्डर को अगर आपने कॉन्ट्रावेंशन कर दिया तो आपके ऊपर पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा। देखो क्या लिखा है section 242, contravention of order of NCLT relating to alteration in MOA और AOA। अगर NCLT ने MOA और AOA के अंदर ऑल्ट्रेशन का ऑर्डर दिया है, क्यों ऑर्डर दिया है? To prevent operation and mismanagement, क्योंकि सेक्शन 241 में मेंबर्स ने अप्लाई किया था NCLT को कि ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट को रोक लो, और NCLT ने ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट को रोकने के लिए मेमोरेंडम आर्टिकल के अंदर कुछ ऑल्ट्रेशन किया। अगर उस NCLT के ऑर्डर का अगर आपने कॉन्ट्रावेंशन किया तो लॉ मेकर बोलता है कि every officer of the company who is in default shall be punishable with imprisonment of 6 month, fine minimum 25,000, maximum 1 lakh. और मैं आपको बता दूं दैट यहां पर भी वो इंप्रिजनमेंट हटा दी गई है एंड अब सिर्फ फाइन बचा है 25,000 और 1 लाख रुपए मैक्सिमम।
तो that is all about section 242। और section 243 it's also deal with the operation mismanagement, consequence of termination और modification of certain agreement. <coughs> क्या लिखा हुआ है? Consequences of what? Termination और मॉडिफिकेशन ऑफ सर्टेन एग्रीमेंट। हुआ क्या? अगेन सुनना ध्यान से, सेक्शन 241 में मेंबर ने अप्लाई किया एनसीएलटी को कि ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट रोक लो। I repeat, section 241 में एनसीएलटी के पास दोबारा अप्लाई किया जाता है, मेंबर दोबारा अप्लाई करते हैं एनसीएलटी को कि ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट रोक लो। तो एनसीएलटी ने जब कंपनी को देखा तो एनसीएलटी केम टू नो कि कंपनी में ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट चल रहा है किसी पार्टिकुलर बंदे की वजह से, किसी एमडी की वजह से। तो कंपनी ने क्या, सॉरी एनसीएलटी ने क्या किया, उस मैनेजिंग डायरेक्टर का कंपनी के साथ एग्रीमेंट टर्मिनेट कर दिया और बोल दिया कि अब आप कंपनी के एमडी नहीं हो क्योंकि आप ही इसमें कंपनी में ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट कुछ कर रहे हो। Is that okay with you? NCLT के पास कंप्लेन, दोबारा सुनो, एनसीएलटी के पास कंप्लेन आती है। क्या कंप्लेन आती है कि ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट रोक लो। एनसीएलटी कार्रवाई करती है, चेकिंग करती है, तो पता लगता है एक मिस्टर ए है, ये एक मिस्टर ए है, ये एक मिस्टर जेड है, और इस जेड की वजह से ये मिस्टर जेड है, और जेड की वजह से क्या हो रहा है, what is happening, Z company में ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट को प्रमोट कर रहा है और ये कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर है। तो एनसीएलटी बोलता है we are terminating your agreement with the company और अब आप कंपनी के एमडी नहीं हो। तो लॉ मेकर कहता है सेक्शन 243 में अगर इस तरीके से अगर किसी भी एमडी का, डायरेक्टर का, मैनेजर का अगर एग्रीमेंट टर्मिनेट हो रहा है तो वो व्यक्ति अब कंपनी में अगले 5 साल तक एमडी डायरेक्टर के रूप में काम नहीं कर सकता। अगर एनसीएलटी के इस ऑर्डर का आपने कॉन्ट्रावेंशन किया तो such person and director shall be punishable with imprisonment of 6 month. और मैं आपको बता दूं यहाँ पर भी इंप्रिजनमेंट 6 महीने की हटा ली गई है और fine that is maximum fine punishable with maximum fine up to 5 lakh rupees ही आपके ऊपर लगेगा। तो क्या मैं बोलूँ इन सारे सेक्शन के अंदर इंप्रिजनमेंट को हटाया जा रहा है and that is a big relief to the corporate I would say. Section 347 that is that section deal with the winding up. और वाइंडिंग अप के अंदर ये सेक्शन 347 बोलते हैं जैसे कंपनी का वाइंडिंग अप खत्म, जैसे कंपनी डिसॉल्व होने वाली है, कंपनी का वाइंडिंग अप होने वाला है, खत्म होने वाली है company, winding up is a process, dissolution is a end. तो जैसे वाइंडिंग अप खत्म होने वाला है, कंपनी डिसोल्यूशन पे आने वाली है, तो कंपनी के जो बुक्स ऑफ अकाउंट है उसको भी आप क्या करोगे, डिस्पोज करोगे। और अगर आपने सेक्शन, और कैसे डिस्पोज करोगे, एज पर सेक्शन 347 डिस्पोज करोगे। लेकिन अगर आपने 347 के प्रोविजन के अकॉर्डिंग डिस्पोजल नहीं किया तो such person shall be punishable with imprisonment of 6 month and I would say यहाँ पर भी वो 6 महीने की इंप्रिजनमेंट न्यू प्रोविजन के अंदर हटा ली गई है। और अब फाइन कितना है, that is maximum 50,000 rupees, यानी अप टू 50,000 रुपये तक का फाइन लगेगा आपके ऊपर अंडर सेक्शन 347। तो that was a winding up provision. Section 392, और आपने एक प्रोविजन सुना होगा, a provision related to the winding up, तो सॉरी Sorry क्या बोल दिया, सेक्शन 392 आपने एक प्रोविजन पढ़ा होगा, provision related to the foreign companies. तो बड़े सारे की फॉरेन कंपनी कैसे इंडिया में एस्टेब्लिश होगी एंड ऑल। तो अगर आपने फॉरेन कंपनी के प्रोविजन का कॉन्ट्रावेंशन किया, the provision of the foreign company अगर आपने कॉन्ट्रावीन किया, तो in that very case every officer of foreign company who is in default shall be punishable with imprisonment of 6 month और फाइन मिनिमम 25,000 मैक्सिमम 5 लाख। और मैं आपको बता दूं इसके अंदर अगेन इम्प्रिजनमेंट हटा दी गई है, यानी अब आपके पास सिर्फ और सिर्फ फाइन क्या है, मिनिमम 25,000 रुपये and I would say maximum 5 lakh rupees. और जो ये बोथ वाला प्रोविज़न था ये भी हटा दिया गया है। तो that is all about section 392। Is that okay? Simple है, कुछ है नहीं इसके अंदर। I would say that imprisonment reduce हो रही है। Section 441 that is compounding of offence. और कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस के रिगार्डिंग अगर आपने सेक्शन 441 के अंदर जो भी NCLT का ऑर्डर आया है कंपाउंडिंग के रिगार्डिंग या RD का ऑर्डर आया है कंपाउंडिंग के रिगार्डिंग, और वो ऑर्डर आपने कंपाउंडिंग का नहीं माना, तो सच ऑफिसर और एम्प्लॉय जिसने NCLT RD का कंपाउंडिंग का ऑर्डर नहीं माना उसके ऊपर जेल की सज़ा 6 महीने, फाइन 1 लाख रुपए, मैक्सिमम फाइन और बोथ। और ये वाली प्रोविज़न हटा लिया गया है। मैं आपको बता दूं the provision has been removed over there and that new provision क्या आ गया है, सच ऑफिसर और employee shall be punishable with fine maximum twice the amount provided in the corresponding section in which punishment for such offence is provided। यानी इम्प्रिजनमेंट यहाँ से भी हटा ली गई है। और आप ये बोला गया है कि मैक्सिमम फाइन आपके ऊपर कितना लगेगा, मैक्सिमम फाइन आपके ऊपर इतना लगेगा जिस सेक्शन के अंदर आप कंपाउंडिंग करवा रहे हो, जिस सेक्शन के अंदर मान लो आप सेक्शन 8 के अंदर आप कंपाउंडिंग करवा रहे हो, व्हाटएवर, ऐसे एक रफली एग्जांपल ले रहे हैं, सेक्शन 8 के अंदर आप कंपाउंडिंग करवा रहे हो, सपोज सेक्शन 8 के अंदर जो फाइन है वो 1000 रुपये है, तो आपको यहाँ पर सेक्शन 441 का कॉन्ट्रावेंशन करने पर आपको फाइन डबल लगेगा। क्या लिखा हुआ है दोबारा, मैक्सिमम फाइन कितना लगेगा, twice the amount provided in the corresponding section in which punishment for such offence is provided। मतलब अगर आपने किसी एक सेक्शन, मान लो आपने सेक्शन 96 के अंदर, अगेन एक छोटा सा एग्जांपल, आपने कॉन्ट्रावेंशन किया और सेक्शन 96 में 1 लाख रुपए का फाइन प्रोवाइड था, अब आपने क्या किया, सेक्शन 96 की कंपाउंडिंग करवा लिया। सर सेक्शन 96 के अंदर आप मुझे बताओ, सेक्शन 96 के अंदर कितना फाइन प्रोवाइड था, 1 लाख रुपए। अब आपने इसकी कंपाउंडिंग करवा ली और कंपाउंडिंग करने के बाद NCLT का ऑर्डर भी आप नहीं मान रहे हो, RD का ऑर्डर भी आप नहीं मान रहे हो, तो लॉ मेकर कहता है जितना फाइन उस सेक्शन में प्रोवाइड था, कितना सेक्शन, कौन से सेक्शन में, 96 में, तो उस फाइन का डबल आपको देना पड़ेगा। तो आपके ऊपर 441 के कॉन्ट्रावेंशन के लिए जो फाइन लगेगा that would be the 2 lakh rupees. आप मुझे बताओ क्या यहाँ पे ओल्ड प्रोविजन से न्यू प्रोविजन इंप्रिजनमेंट हटा दी गई है और फाइन भी चेंज कर दिया गया है। पहले फाइन था मैक्सिमम 1 लाख रुपये, अब maximum the twice the amount provided in the corresponding section in which punishment for such offense is provided. So I would say these are the list of the section.
These are the list of the section, और ये सारे सेक्शन की मैंने लिस्ट बता दी है। मैं आपको एक चीज़ वो दिखा दूँ, हमने पूरे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 को अलग अलग प्रोविजंस में बांट दिया है। तो ये देखिए, ये वो सेक्शन है जहाँ पे पेनल्टी रिड्यूस हो गई है, जो लास्ट क्लास में करा दिया था। ये नोट्स अगर आपको चाहिए, ये सारे नोट्स अगर आपको चाहिए तो सारे नोट्स हमारी ऐप Academy99 पे अवेलेबल हैं। और गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS पे जाके डाउनलोड करें ऐप, और वहाँ पे ये नोट आप फ्री ऑफ कॉस्ट आप देख सकते हैं। तो सब कुछ वहाँ पे गिवन है। और यहाँ पर पेनल्टी कहाँ रिड्यूस हुई वो मैंने आपको बता दिया है। फिर अब मैंने आपको ये बता दिया है कि कौन कौन से ऐसे सेक्शन है जहाँ पे इंप्रिजनमेंट रिमूव कर दी गई है, तो वो सारे सेक्शन इंप्रिजनमेंट जहाँ जहाँ रिमूवल है वो सब आपको मैंने आपको समझा दिया है। और नेक्स्ट जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ नेक्स्ट क्लास में वो ये होगा penal provisions removed. Penal provisions मतलब कौन कौन से ऐसे सेक्शन है जहाँ से पूरी की पूरी फाइन पनिशमेंट सब कुछ ही हटा दिया गया है। तो ना फाइन है ना इंप्रिजनमेंट है, सब कुछ रिमूव कर दिया गया है। तो ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहाँ पे पेनल प्रोविजंस मतलब प्रोविजंस ही रिमूव कर दिए गए हैं पेनल्टीज़ के। तो I would say ये और अच्छा है। तो बट इस चीज़ को will discuss in the next class. Thank you very much. Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? और आज हम लोग अमेंडमेंट कर रहे हैं रिलेटेड टू the penalties, और पेनल्टीज रिलेटेड अमेंडमेंट की दो क्लास हो चुकी हैं। पहली क्लास के अंदर मैंने आपको बताया कि कहाँ कहाँ पेनल्टी रिड्यूस हो गई हैं। दूसरी क्लास में मैंने आपको बताया कहाँ कहाँ से इंप्रिजनमेंट हट गई हैं। आज की क्लास में मैं आपको वो सेक्शन बताने जा रहा हूँ जहाँ से पूरी की पूरी फाइन पेनल्टी हट गई है। मतलब पिछले केस में तो ये बताया था, पिछली क्लास में तो ये बताया था इंप्रिजनमेंट हट गई है बट फाइन अभी भी रहता है। बट आज की क्लास में मैं बता रहा हूँ फाइन भी हट गया, इंप्रिजनमेंट भी हट गई, जहाँ पे पेनल्टी थी वो भी हट गई, सब कुछ हट गया। तो can we say this section become penalty free? ये जो सेक्शन अब हम बात कर रहे हैं पेनल्टी फ्री सेक्शन हो गए हैं। लेकिन सर अब ध्यान से सुनने वाली बात है, समझने वाली बात है। ये जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ इसको समझने से पहले ये सेक्शन 16 या what ever the section जो मैं नीचे बढ़ाऊंगा जहाँ पे पेनल्टी हट गई है या फाइन हट गया है, ये पढ़ने से पहले आपको सेक्शन 450 की नॉलेज होनी चाहिए। सेक्शन 450 की नॉलेज होनी चाहिए। Section 450 talks about residuary penalty section. कौन सा सेक्शन है? Residuary penalty section. अगर आपको इस सेक्शन के बारे में नहीं पता तो I would say ये आज वाला जो हम अमेंडमेंट पढ़ रहे हैं ये यूजलेस हो जाएगी। तो सेक्शन 450 की नॉलेज मस्ट have है, पता होना चाहिए। सेक्शन 450 पहले याद करो, 450 को क्या बोलते हैं? Residuary penalty section. तो ये पढ़ाने से पहले कि कहाँ कहाँ से फाइन पेनल्टी हट गई है, ये पढ़ाने से पहले हम बात करेंगे सेक्शन 450 की। 450 क्या कहते हैं? Here we start. पूरे कंपनीज एक्ट 2013 में, अब ध्यान से सुन लो, शुद्ध हिंदी में क्या बोल रहा हूं मैं। सेक्शन 450 क्या कह रहा है? पूरे कंपनीज एक्ट 2013 में दो केस बनते हैं, केस 1 केस 2। केस 1 क्या कहता है सर? केस 1 कहता है कि कंपनीज एक्ट में बड़े सारे सेक्शन ऐसे हैं जहां पर उन्हीं सेक्शन में फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब्ड है, जहां पर उन्हीं सेक्शन में फाइन और पेनल्टी प्रिस्क्राइब्ड है। तो सर अगर कोई सेक्शन आप कॉन्ट्रावीन करते हो तो सर वहां पे फाइन पेनल्टी आपको उस सेक्शन के अकॉर्डिंग देनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल देता हूं आपको। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए सर सेक्शन 441, अभी हमने जो लास्ट क्लास में पढ़ा था ये सेक्शन 441 है। तो सेक्शन 441 क्या कह रहा है? सेक्शन 441 कह रहा है अगर आप 441 को कॉन्ट्रावीन करोगे तो आपके ऊपर ये पेनल्टी लगेगी, ये वाले प्रोविजन, ये वाले फाइन आपके ऊपर लगेंगे, ये वाला फाइन पेनल्टी जो भी आपके ऊपर लगेगी। अब आप मुझे बताओ क्या 441 को कॉन्ट्रावीन करने की पेनल्टी क्या सेक्शन 441 में खुद दे रखी है? Answer is yes. तो कंपनीज एक्ट 2013 में दो केस हैं, एक तो ऐसा केस जहां पर सेक्शन में खुद लिखा है, उसी सेक्शन में खुद लिखा है कि अगर तुम इस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करोगे तो तुम्हारे ऊपर ये फाइन या ये पेनल्टी लगेगी, जैसे मैंने एग्जांपल दिया सेक्शन 441 का। लेकिन सर कंपनीज आपको ये भी पता होना चाहिए कि कंपनीज एक्ट 2013 में कुछ सेक्शन ऐसे भी हैं जहां पर सेक्शन तो पूरा मेंशन कर दिया है बट वहां पे फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है। तो लॉ मेकर कहता है कंपनीज एक्ट 2013 का कोई भी ऐसा सेक्शन, कंपनीज एक्ट 2013 का कोई भी ऐसा सेक्शन जहां पर उस सेक्शन के अंदर फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है, तो लॉ मेकर कहता है उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करोगे तो आपके ऊपर पेनल्टी, क्योंकि उस सेक्शन में प्रिस्क्राइब नहीं है, आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी एज पर सेक्शन 450। और सेक्शन 450 बोलता है, सेक्शन 450 को हम बोलते हैं रेजिडुरी पेनल्टी सेक्शन। अगर किसी भी सेक्शन में, अगर कंपनीज एक्ट के किसी भी सेक्शन में फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है तो सर उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करने की फाइन पेनल्टी सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग लगती है। अब दो केस हो गए, दोबारा सुनो, मैं एक बार दोबारा बोलूंगा, दो केस हो गए। पहला केस, एक ऐसा सेक्शन जहां पर उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करने की पेनल्टी उसी सेक्शन में दे रखी है, तो उस सेक्शन की फाइन पेनल्टी उसी सेक्शन के अकॉर्डिंग लगाओ। दूसरा केस, अगर किसी सेक्शन के अंदर फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है तो उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन अगर आप कर रहे हो तो उस सेक्शन की फाइन पेनल्टी देनी पड़ती है as per section 450 residuary penalty section. क्या मेरी बात समझ में आ गई? Answer is yes, absolutely. तो सर सेक्शन 450 क्या कहते हैं? Section 450 talk about residuary penalty section. Section 450 residuary penalty section है। अब ध्यान से सुन लो, सेक्शन 450 में भी अमेंडमेंट है, सेक्शन 450 में भी अमेंडमेंट है। और सेक्शन 450 में जो हम रेजिडुरी पेनल्टी सेक्शन की बात कर रहे हैं उसमें क्या अमेंडमेंट है? पहले क्या था कि अगर आप कंपनीज एक्ट 2013 के किसी भी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करते हो, ध्यान से सुन लेना, and that section does not provide any fine penalty, तो इन that very case आपके ऊपर फाइन पेनल्टी लगेगी एज पर सेक्शन 450। कैसे लगेगी? As per section 450 residuary penalty section के अकॉर्डिंग। तो लो मेकर कहता है अगर आपने सेक्शन कॉन्ट्रावीन कर दिया, सेक्शन के अंदर कोई फाइन पेनल्टी नहीं है, तो पहले ओल्ड प्रोविजन क्या था? Company and officer in default, यानी दोनों के ऊपर, कंपनी भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी, they are punishable with fine, They are punishable with fine. अब मेरा सवाल है बच्चों, लिखा है पनिशेबल विद फाइन, क्या मैं बोल सकता हूँ it is a criminal non compliance? पहली क्लास देखी है, पूरा डिटेल में समझाया है। It is a criminal non compliance, is that okay with you? Punishable with fine, क्या ये स्ट्रिक्ट प्रोविजन था? Answer is yes. और कितना लग रहा था? 10,000 फाइन वन टाइम, और अगर आप फिर इसे कंटिन्यू करोगे तो in that very case daily fine लगता था 1000 rupees, up to 1000 rupees till the default continues. तो पहले प्रोविजन क्या था? That is अगर किसी सेक्शन में फाइन पेनल्टी नहीं है और अगर उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करते हो तो कंपनी को भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट को भी पनिशेबल विद फाइन था। पनिशेबल फाइन का मतलब क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, और कितना? वन टाइम फाइन 10,000 रुपीज, और डेली फाइन अगर एक बार तो 10,000 का फाइन लग गया और दूसरे दिन भी नहीं मानोगे तो कंटिन्यू फाइन लगेगा, डेली फाइन लगेगा अप टू 1000 रुपीज। और ये 1000 रुपीज कब तक लगता रहेगा? लगता रहेगा, लगता रहेगा, लाइफ टाइम रुकेगा नहीं। तो that is something the concept old provision, but अब ये हट गया है सर। सेक्शन 450 में एक अमेंडमेंट आई है, वो अमेंडमेंट क्या है? ध्यान से सुन लो इसको मैं क्या कह रहा हूँ। Company and officer in default, अब सेक्शन 450 का प्रोविजन क्या है? अब सेक्शन 450 ये बोलता है company and officer in default sir they are liable to penalty. वाह, अब आप मुझे बताओ पहले क्या लिखा था? Punishable with fine. अब अमेंडमेंट क्या कर दी सेक्शन 450 में? Liable to penalty. तो क्या मैं बोलूं now it is a civil non compliance, now is it is a civil non compliance. क्या मैं ऑलरेडी मेंशन कर चुका हूं आपको ये बात? क्लास 1 देख लेना भाई ये देखने से पहले, क्योंकि वहां पे पहले डिटेल में समझा दिया था और उस क्लास में मैंने बोला था ये फाइन पेनल्टी के बारे में इसलिए बता रहा हूं सो that आपको ये कहानी समझ में आ सके। अब आप मुझे बताओ punishable with fine, fine impose करने की पावर किसके पास होती है? कोर्ट के पास। और पेनल्टी इंपोज करने की पावर किसके पास होती है? आरओसी के पास। सेक्शन 435, सेक्शन 450 सब बताया हुआ है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ liable to penalty, civil non compliance? और अब देखो ध्यान से, क्या मैं बोलूँ पहली अमेंडमेंट तो इसके अंदर ये दिख रही है साफ साफ, company and officer in default punishable with fine up to 10,000। तो पनिशेबल विद फाइन को लो मेकर ने चेंज करके क्या कर दिया है? लाइबल टू पेनल्टी कितनी? 10,000 रुपीज, यानी one time fine 10,000 rupees and daily fine 1000 rupees. तो पहला फाइन मैं बोलूंगा 10,000 और 1,000 तो सेम ही है, 10,000 और 1,000 तो सेम ही है, बस चेंज किया हुआ है, पनिशेबल विद फाइन को लाइबल टू पेनल्टी कर दिया। यानी 450 में सेक्शन 450 में पहले फाइन कौन इंपोज करता था? स्पेशल कोर्ट। अब कौन करेगा? That is ROC। And daily fine 1000 rupees. क्या यहाँ पे कोई अपर कैप या मैक्सिमम कैप लगा रखी थी? Answer is no. लेकिन अब लॉ मेकर कहता है ये 1000 रुपये डेली फाइन लगेगा लगेगा, लेकिन कंपनी के ऊपर मैक्सिमम लग सकता है 2 लाख रुपए और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर मैक्सिमम लग सकता है 50,000 रुपये। मतलब डेली डेली हजार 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 रुपये लग के, ये नहीं है कि वो करोड़ों में पहुंच जाएगा फाइन, नो सर, सॉरी करोड़ों में पहुंच जाएगी पेनल्टी, नो सर, वो 50,000 और 2 लाख की लिमिट कर दी है। तो अब आप मुझे सिंपली ये बताइए क्या सेक्शन 450 में भी अमेंडमेंट आ गई है? Answer is yes. वो अमेंडमेंट मैंने आपको बता दी है। और अब बताओ लेटेस्ट केस क्या बनता है?
अब आज की डेट में बस ये बता दो सेक्शन 450 क्या कहता है, एक बार डिटेल में सेक्शन 450 को पढ़ लेते हैं। सेक्शन 450 क्या बोलता है? सेक्शन 450 ये बोलता है अगर कंपनीज एक्ट 2013 में किसी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करने के लिए उसी सेक्शन में कोई पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है तो पेनल्टी देनी पड़ेगी एज पर सेक्शन 450। और सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग पेनल्टी क्या है? Every company and every officer in default liable to penalty. पहले क्या था? पनिशेबल विद फाइन, अब क्या है? लाइबल टू पेनल्टी। कितना? One time fine 10,000 rupees and daily fine 1,000 rupees. लेकिन क्या हजार हजार रुपए लग के क्या ये अनलिमिटेड लग सकता है? नो सर, लॉ मेकर ने मैक्सिमम कैप लगा दिया, कितनी? कंपनी के ऊपर हजार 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 करके मैक्सिमम 2 लाख लग सकती है, ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर हजार हजार लग लग के 50,000 तक लग सकती है। तो sir that is all about officer in default. क्या मैं बोलूँ यहाँ पर ओल्ड प्रोविजन में ये था, एक तो पनिशेबल विद फाइन था, तो लॉ मेकर ने पनिशेबल विद फाइन को हटाकर क्या कर दिया बोलो जरा, पनिशेबल विद फाइन को हटा के क्या कर दिया? Liable to penalty. और मैक्सिमम कैप नहीं थी, वो मैक्सिमम कैप इंपोज कर दी है। तो आप बोल सकते हो that is a residuary penalty section, that is all about section 450। Hope you understand section 450 easy है, आसान है, कुछ मुश्किल तो था नहीं। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। नाउ अब समझते हैं सर ऐसे कौन कौन से प्रोविजन हैं, ऐसे कौन कौन से प्रोविजन है जहां से सारी पेनल्टी हटा दी गई है। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, 2 मिनट बहुत ध्यान से गौर से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं। देखो सर मुझे बताओ सेक्शन 60 क्या है, 16 क्या बोलता था? देखो अब समझना मेरी बात, सेक्शन 16, 16, सेक्शन 16 बोलता है, लिसन केयरफुली प्लीज बच्चों, सेक्शन 16 बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, किसके पास? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो चाहे तो किसी भी कंपनी को ऑर्डर कर सकता है कि वो अपना नाम रेक्टिफाई कर ले, लेकिन कुछ कंडीशन होती है, ऐसे नहीं कि किसी भी कंपनी को उठा के बोल दिया, दिया सर्टेन कंडीशन। जब सेंट्रल गवर्नमेंट कंपनी को ऑर्डर देता है कि आप अपना नाम रेक्टिफाई कर लो because आपका नाम पहली कंपनी से, एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता है, तो central government has power to give order कि आप अपना नाम रेक्टिफाई कर लीजिए। और अगर कंपनी ने सेंट्रल गवर्नमेंट का वो ऑर्डर नहीं माना तो in that very case company shall be punishable with fine so much. तो कंपनी के ऊपर इतना फाइन लगता था, ओल्ड प्रोविजन। देखो क्या लिखा है, ओल्ड प्रोविजन। लेकिन लॉ मेकर कहते हैं सेक्शन 16 के अंदर जो ये फाइन था अब ये हट गया है। सेक्शन 16 के अंदर the fine has been omitted. देखो कितनी अच्छी बात है। पहले जो फाइन पेनल्टीज मैंने पढ़ाई उसमें तो आपको याद करना पड़ रहा था, 1 लाख का फाइन 50,000 हो गया, इंप्रिजनमेंट हट गई, लेकिन फाइन इतना रह गया। लेकिन इसमें मजे की बात क्या है, आपको सिर्फ सेक्शन याद करना और क्या याद रखना है, भाई इसकी तो फाइन पेनल्टी हट गई है। तो मुझे बताओ section 16 rectification of name of company, अगर आपने सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर नहीं माना तो क्या आपके ऊपर अब कोई पेनल्टी लगेगी? देखिए सेक्शन 16 में जो पहले फाइन था लॉ मेकर ने उसे ओमिट कर दिया है, लॉ मेकर ने उसे रिमूव कर दिया है। क्या इतनी मेरी बात समझ में आ गई? Yes sir. लेकिन अभी थोड़ी देर पहले क्या पढ़ाया? अभी थोड़ी देर पहले ये बताया, अगर किसी भी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन आप करते हैं और उस सेक्शन के अंदर फाइन पेनल्टी नहीं लिखी हुई है तो सर उस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करोगे तो फाइन पेनल्टी उस सेक्शन में तो नहीं है, बट सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग लगेगी। और आप मुझे बताओ सेक्शन 450 रेजिड्यूरी पेनल्टी सेक्शन, क्या आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी या नहीं लगेगी? आंसर is yes, लगेगी। अब देखो फर्क क्या है, मैंने 450 पहले क्यों पढ़ाया? सेक्शन 16 के अंदर अमेंडमेंट से पहले सेक्शन 16 के अंदर फाइन इंपोज था तो उसी के अकॉर्डिंग फाइन लगता, लेकिन लॉ मेकर ने अमेंडमेंट करके फाइन को हटा लिया है। तो अब आपसे मैं पूछता हूं, अगर सेक्शन 16 के अंदर फाइन इंपोज्ड है, नहीं है, ओमिट हो चुका है, लेकिन फिर भी आपके ऊपर फाइन लगेगा एज पर सेक्शन, फिर भी आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी एज पर सेक्शन 450। और आपसे मैं पूछता हूं जरा ये बताइए मुझे, क्या फाइन, क्या सॉरी पेनल्टी इंपोज्ड है, क्या पेनल्टी इंपोज्ड है अंडर सेक्शन 450? कंपनी पे भी और ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे भी 10,000 रुपये एंड डेली फाइन 1,000 रुपये लगेगा। और कंपनी की maximum cap 2 lakh, officer in default की मैक्सिमम कैप 50,000 रुपये। तो that is, अब आप मुझे बताओ, जितने भी मैं सेक्शन आपको पढ़ा रहा हूँ, सेक्शन 16 या whatever the section is given, section 10, section 66, section 71, इन सारे सेक्शन में क्या हुआ है? इन सारे सेक्शन में फाइन हटा लिया गया है। लेकिन आप मुझे बताओ, अगर इनमें से सेक्शन में फाइन हटा लिया गया है तो इनके अंदर फाइन लगेगा as per section 450 the residuary penalty section. Hopefully ये बात समझ में आ गई होगी। काफ़ी सारी चीज़ थी इसके अंदर बताने वाली जो मैंने आपको बता दी। अब मैं इसको प्रोविज़न को दोबारा से शुरू करता हूँ, दोबारा से देखेंगे। सारी अमेंडमेंट जून के लिए एप्लीकेबल है, ऑफ कोर्स मैं बता चुका हूँ। दोबारा सुन सेक्शन 16, अब जल्दी जल्दी बताऊंगा, अब इसमें बहुत कुछ बता चुका हूँ, अब फटाफट देख लेते हैं। इसमें इनमें याद करने वाला कुछ भी नहीं है, because नीचे अब जितने भी सेक्शन हैं इन सारे सेक्शन में से पेनल्टी फाइन हट गया है। और सर जो फाइन पेनल्टी हट गई है तो उसे आप याद क्यों करेंगे? आपको बस ये याद करना है इस सेक्शन में से ये फाइन पेनल्टी हट गई है। लेकिन दूसरी चीज़ ये याद करनी है, क्योंकि इन सेक्शन के अंदर कोई फाइन पेनल्टी नहीं है, तो भी अगर आप इन सेक्शन को फाइन पेनल्टी ना होने के बावजूद भी अगर इन सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करोगे तो भी फाइन से पेनल्टी से बच नहीं सकते, क्योंकि इन सेक्शन के ऊपर अब पेनल्टी कौन लगाएगा? Section 450, that is residuary penalty section. ओह, आप देख सकते हैं कि फाइन पेनल्टी में भी कितने झमेले हैं, नहीं कौन सा सेक्शन कहाँ कनेक्ट हो रहा है, कैसे कनेक्ट हो रहा है, नंबर ऑफ थिंग्स। तो section 16 is okay with you? Of course yes. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेक्शन 48। सर सेक्शन 48 बोलता था variation in the right of share holder. अगर कंपनी चाहे तो अपने शेयर होल्डर के राइट में वेरिएशन कर सकती है, सेक्शन 48। अगर आप सेक्शन 48 के प्रोविजन को कॉन्ट्रावीन करते हैं तो सर आपके ऊपर पेनल्टी ये फाइन लगता था, लेकिन अब ये फाइन ओमिट हो गया है। लेकिन याद रहे फाइन खत्म हो गया है, लेकिन अभी भी फाइन आपके ऊपर कौन लगाएगा? Section 450। Very good. Sir section 59 rectification of register of member. Sir NCLT के पास पावर है सर अगर मेंबर का नाम, ध्यान से सुन लो, सेक्शन 59 क्या बोलते हैं, अगर मेंबर को लगता है कि मेरा नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में से बेवजह हटा दिया गया है या मेरा नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में बेवजह एड ऑन कर दिया गया है, तो सर उस केस में member can apply to the NCLT, please rectify the register of member, और NCLT may give order to the company, please आप रजिस्टर ऑफ मेंबर को रेक्टिफाई करो, मेंबर का नाम एंटर करने में क्यों डिले कर रहे हो, या मेंबर का नाम जब उसने शेयर ही नहीं खरीदे तो उसका नाम क्यों मेंबर ROM में, रजिस्टर ऑफ मेंबर में आपने डाला है। तो section 59 is all about the NCLT may give order for rectification of register of member. देखो यहाँ पे मैं सेक्शन एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ आपको, यहाँ पे I am just explaining the fine penalty में क्या है। तो अगर NCLT ने कंपनी को रजिस्टर ऑफ मेंबर को रेक्टिफाई करने का ऑर्डर दिया है तो इन that situation क्या कंपनी को वो ऑर्डर मानना चाहिए? यस। और अगर नहीं मानोगे तो आपके ऊपर ये फाइन लगेगा जो गिवन है। लेकिन लॉ मेकर कहता है ये फाइन is now omitted, लेकिन इस सेक्शन का फाइन ओमिट हो गया है। स्टिल इस सेक्शन 59 को आप कॉन्ट्रावीन करोगे तो फाइन आपको लगेगा, सॉरी पेनल्टी आपको लगेगी सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि अब सेक्शन 450 में liable to penalty word add हो गया, जो भी मैंने आपको बताया। Sir section 66 reduction of capital, अगर आप सेक्शन 66 को कॉन्ट्रावीन करते हो तो पहले आपके ऊपर ये फाइन लगता था, now it's omitted, लेकिन स्टिल सेक्शन 66 को अगर आप कॉन्ट्रावीन करोगे तो आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी as per section 450 residuary penalty section. Section 71 which deals with the debenture, अगर आप डिवेंचर के प्रोविजन को कॉन्ट्रावीन करते हो तो पहले ये फाइन इंप्रिजनमेंट था, लेकिन अब ये पूरा डिलीट हो गया है। स्टिल 71 को कॉन्ट्रावीन करोगे तो पेनल्टी लगेगी as per section 450 residuary penalty section. Hope you understand. देखो एक बार कौन सा समझ में आ जाए कि कहानी हो क्या रही है, फिर आसान है सब कुछ पढ़ना। I would say आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Sir section 284 it deals with, अब ध्यान से सुन लीजिएगा, वाइंडिंग अप। ये वाइंडिंग अप के प्रोविजन है दोस्तों। 302 ये भी वाइंडिंग अप का प्रोविजन है। 342 ये भी वाइंडिंग अप का प्रोविजन है, और देखते हैं क्या है। 348 ये भी वाइंडिंग अप का प्रोविजन है। ठीक है भाई, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। 356 ये भी वाइंडिंग अप का प्रोविजन है, ये भी वाइंडिंग अप का प्रोविजन है। तो सर अब ध्यान से सुन लीजिएगा। हाँ जी सर, अब जो मैं आपको अमेंडमेंट बताने जा रहा हूं सर, अमेंडमेंट जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो AMENDMENTS डील करती हैं penalties related to the winding up chapter, penalties, fine penalties related with the winding up chapter. और इसमें देखते हैं कि क्या सिचुएशन हुई है, कैसे हुई है। Let's see. Section 284 क्या बोलता है, ध्यान से समझते हैं। सेक्शन 284 Promoter director to cooperate with the company liquidator. Law maker कहता है सेक्शन 284 के अंदर, सेक्शन 284 के अंदर कि कंपनी के ऑफिसर को, डायरेक्टर को, जो कंपनी का लिक्विडेटर है उसके साथ कोऑर्डिनेट तो करना ही पड़ेगा ना यार। लिक्विडेटर आया कंपनी को वाइंड अप करने के लिए और डायरेक्टर उसको ना सुने, उसकी बात को ना सुने, क्या ये अच्छी बात है क्या? No sir. तो 284 बोलता था कंपनी के प्रमोटर डायरेक्टर कोऑपरेट करेंगे कंपनी लिक्विडेटर के साथ, और अगर नहीं करेंगे तो वो उन लोगों के ऊपर ये फाइन लगेगा, ये इंप्रिजनमेंट लगेगी। But law maker companies amendment act 2020 ने ये सारी इंप्रिजनमेंट को डिलीट कर दिया है। और जैसे आपको पता है अगर किसी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करने के लिए फाइन पेनल्टी नहीं है तो उसको पेनलाइज कौन करेगा? Section 450, that is section 450 residuary penalty section. क्योंकि इस सेक्शन की इंप्रिजनमेंट, इस सेक्शन के फाइन इंप्रिजनमेंट हटा दिया गया है, तो कंपनीज एक्ट 2013 बोलता है किसी भी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करते वक्त अगर उस सेक्शन के अगर किसी भी सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करते हो और उस सेक्शन के अंदर फाइन पेनल्टी नहीं मेंशन्ड है तो उस सेक्शन के कॉन्ट्रावेंशन के लिए सजा आपको सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग मिलती है, that is residuary penalty section. एक बार दोबारा मुझे बताएं क्या है वो फाइन पेनल्टी? तो ऑफिसर इन डिफॉल्ट, दोबारा याद करेंगे, officer in default and company, sir officer in default and company. Law maker कहता है सेक्शन 450 के अंदर अगर आपने ये सेक्शन कॉन्ट्रावीन किया तो you are liable to penalty. एक बार दोबारा याद करें कितना, one time fine, that is one time fine, I would say one time fine 10,000 rupees and daily fine 1,000 rupees. लेकिन कंपनी के ऊपर मैक्सिमम कैप, कंपनी के ऊपर मैक्सिमम कैप 2 लाख रुपए, कंपनी के ऊपर मैक्सिमम कैप है बच्चों 2 लाख रुपए, एंड ऑफिसर इन डिफॉल्ट इनके ऊपर मैक्सिमम कैप है 50,000 रुपीज। मैक्सिमम कैप कितनी है? That is 50,000 rupees, here it is given 2 lakh रुपए और 50,000 रुपीज, तो that is a maximum cap. तो sir that is a residuary penalty section. तो 284 कंपनी के डायरेक्टर को और प्रमोटर को लिक्विडेटर के साथ कोऑर्डिनेट करना चाहिए, नहीं करेंगे तो पहले 2484 में ही पेनल्टी प्रिस्क्राइब थी, बट अमेंडमेंट के बाद ये हटा दी गई है। और लॉ मेकर बोलता है अगर सेक्शन में पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं है तो पेनल्टी लगेगी as per section 450, that is a residuary penalty section. आपके सामने है सेक्शन 450। आगे बढ़ते हैं सर, वाइंडिंग अप का दूसरा सेक्शन जहां पे अमेंडमेंट है, that is section 302, dissolution of company by tribunal. Dissolution, और सेक्शन 302 बोलता है जैसे ही कंपनी का वाइंडिंग अप प्रोसेस खत्म हो जाए, आपको पता है winding is a first step, winding up is a first step, dissolution is a last step. तो लॉ मेकर बोलता है जैसे वाइंडिंग अप का फर्स्ट स्टेप खत्म हो जाए, वाइंडिंग अप का प्रोसेस खत्म हो जाए, तो liquidator shall apply to the NCLT for the dissolution of the company, और अगर उसने ऐसा नहीं किया तो उसके ऊपर that is 5,000 रुपये डेली का फाइन लगेगा। लेकिन कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के बाद ये वाला जो फाइन है हट गया है, और आपको पता ही अगर फाइन हट जाता है तो सर सेक्शन में अगर फाइन मेंशन नहीं है तो आप सबको पता है तो फाइन लगेगा as per section 450, that is a residuary penalty section.
Section 342, that is very important, prosecution of delinquent officer members of the company। ध्यान से सुनिएगा। अगर अब ये थोड़ा सा प्रोविजन मैं आपको बता दूं, सेक्शन 342 का अगर आप कॉन्ट्रावेंशन करते हो तो सर ये आपके ऊपर that is fine है। अब ध्यान से सुनो क्या है ये सेक्शन, क्या बोलता है सेक्शन 342 क्या बोलता है, ये समझने की चीज़ है। देखो सर, लॉमेकर सेज अगर एनसीएलटी को लगता है during the winding up process, during the winding up process company के officer in default they are guilty of offence, they are guilty of offence, मतलब उन्होंने, मतलब कंपनी का वाइंडिंग अप स्टार्ट हो गया, कंपनी का वाइंडिंग अप स्टार्ट हो गया और एनसीएलटी को लगता है कि कंपनी के ऑफिसर और डायरेक्टर ने कुछ ना कुछ ऑफेंस किया हुआ है रिलेटेड टू the company, तो क्या एनसीएलटी उन ऑफिसर डायरेक्टर के खिलाफ प्रोसिक्यूशन चला सकता है? I repeat, देखो बहुत बहुत प्यार से बहुत ध्यान से दोबारा सुन लो। कंपनी का वाइंडिंग अप चल रहा है, क्या चल रहा है? कंपनी का वाइंडिंग अप चल रहा है। अब बच्चों कंपनी का वाइंडिंग अप चल रहा है और एनसीएलटी को लगता है कि जो कंपनी के डायरेक्टर हैं, कंपनी के ऑफिसर हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ गलत काम कर रखा है, ऑफेंस कर रखा है रिलेटेड टू the company, तो क्या एनसीएलटी वो ऑफेंस को डिटरमाइन करने के लिए कंपनी के ऑफिसर और डायरेक्टर के खिलाफ क्या प्रोसिक्यूशन नहीं चला सकता? Answer is yes. तो लॉ मेकर कहता है, ध्यान से सुनिएगा, जब अब वो प्रोसिक्यूशन चलाएगा तो एनसीएलटी ऑर्डर देगा लिक्विडेटर को कि इन ऑफिसर डायरेक्टर के खिलाफ प्रोसिक्यूशन चलाओ, पता लगाओ इन्होंने क्या जुर्म किया हुआ है, क्या ऑफेंस किया हुआ है। तो सर लॉ मेकर कहता है जिस व्यक्ति के खिलाफ ऑफेंस चल रहा है, प्रोसिक्यूशन चल रहा है, तो सर कंपनी के बाकी जितने डायरेक्टर और ऑफिसर्स हैं उनको लिक्विडेटर के साथ कोऑर्डिनेट करना है रिगार्डिंग that prosecution. कुछ पूछे तो साफ साफ सच सच बताना है। अगर लोगों ने, दूसरे ऑफिसर डायरेक्टर ने लिक्विडेटर के साथ प्रोसिक्यूशन के दौरान अगर कोऑर्डिनेट नहीं किया तो उन लोगों के ऊपर सर फाइन लगेगा इतना रुपये, 25,000, 1 लाख रुपए। लेकिन कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट के बाद ये डिलीट हो गया है। लेकिन सर स्टिल अगर आप इस सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करोगे तो आपके ऊपर फाइन, सॉरी बार बार फाइन बोल रहा हूं, लाइबल टू पेनल्टी, आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी as per section 450। I would say this is as per the residuary penalty section. Section 348 that is, ये भी वाइंडिंग अप का सेक्शन है, इसमें भी बच्चे एक अमेंडमेंट है और अमेंडमेंट ये है, ध्यान से सुन लीजिएगा। कंपनी का जो लिक्विडेटर होता है, हम सबको पता है कंपनी का लिक्विडेटर एसेट बेचता है, लायबिलिटी पे ऑफ करता है। जब एसेट बेचेगा तो उसके पास पैसा आएगा, तो क्या कंपनी के लिक्विडेटर के पास जो पैसा आएगा वो अपनी बीवी को दे देगा? हाँ, एसेट बेचा 10 लाख आए, ले बीवी, फिर एसेट बेचे फिर 20 लाख ले बीवी। आप मुझे बताओ क्या सारे एसेट बेच बेच के ये लिक्विडेटर अपनी बीवी को पैसे देता है? क्या ये अच्छी बात है क्या? Answer is no, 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 answer is no. तो इन that very case अगर लिक्विडेटर को ऐसा नहीं करना चाहिए, पैसा बैंक अकाउंट में डिपॉजिट, सेपरेट बैंक अकाउंट खुलवा के उसमें डिपॉजिट करा देना चाहिए। और अगर आपने डिपॉजिट नहीं कराया तो सर ये प्रोविजन आपके ऊपर लिक्विडेटर के ऊपर लगेंगे, फाइन पेनल्टी लगेगा। बट लॉमेकर कहता है now this fine penalty has been omitted, लेकिन अगेन सेक्शन कॉन्ट्रावीन करोगे तो डियर लिक्विडेटर 450 में तो फंसोगे फंसोगे। तो that is all. एक और सेक्शन बच गया बच्चों related to the winding up, सेक्शन 356 ये बोलता है कि सर मान लो एनसीएलटी ने एक कंपनी को डिसोल्यूशन का ऑर्डर दे दिया। I just take you 1 minute. मान लीजिए एनसीएलटी ने कंपनी को डिसोल्यूशन का ऑर्डर दे दिया, तो आपको पता है कि वो डिसोल्यूशन का ऑर्डर वॉइड भी हो सकता है। कंपनी के मेंबर, क्रेडिटर या कोई भी इंटरेस्टेड पर्सन अप्लाई कर सकता है एनसीएलटी को, प्लीज सर अपना डिसोल्यूशन का ऑर्डर वॉइड कर दीजिए, क्योंकि आपके ऑर्डर की वजह से, आपके डिसोल्यूशन की ऑर्डर की वजह से हमें नुकसान हो रहा है। तो I would say in that scenario that's all about section 356। 356 के प्रोविजन को अगर आप कॉन्ट्रावीन करोगे तो इन that very case आपके ऊपर इतना फाइन लग रहा था, लेकिन कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के बाद this fine has been omitted. और सर लेकिन अगर स्टिल ये सेक्शन कॉन्ट्रावीन होगा तो आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी as per section 450, that is residuary penalty section. Is that okay with you? तो सर पेनल्टी रिलेटेड AMENDMENTS के अंदर कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर ह्यूज अमेंडमेंट आई पेनल्टीज फाइन के अंदर। पहली क्लास के अंदर बताया पेनल्टी कहाँ कहाँ किस किस सेक्शन में रिड्यूस हो गई, दूसरे सेक्शन में बताया कहाँ कहाँ इंप्रिजनमेंट रिमूव हुई बट फाइन बना रहा, तीसरे सेक्शन में आज क्या बताया, आज की क्लास <coughs> में ये बताया, तीसरे सेक्शन में ये बताया मैंने आज आपको कि कौन कौन से ऐसे सेक्शन है जहां से penalty, fine, imprisonment completely remove हो गया है। और फिर साथ साथ ये भी बताया जिस सेक्शन में फाइन पेनल्टी प्रिस्क्राइब नहीं होती वहां पे फाइन पेनल्टी सेक्शन 450 लगाता है, that is residuary penalty section. एक चीज और बच गई है, डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टीज। डीक्रिमिनलाइजेशन का मतलब क्या होता है? Punishment converted into penalty. Sir पहली क्लास जरूर देख लेना, अब मैं इसको नहीं बताऊंगा, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। इसका मतलब होता है criminal non compliance converted into civil non compliance. लेकिन सर डीक्रिमिनलाइजेशन कहां कहां हुआ है उसके सारे के सारे प्रोविजन मैंने यहाँ पे आपके लिए बना दिए हैं। अगेन I would say ये नोट्स आपको चाहिए तो मेरी ऐप Academy99 पे अवेलेबल है। और सर इसके बारे में detail discussion in the next class. Thank you very much. Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? हम लोग पढ़ रहे थे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 की वजह से कंपनीज एक्ट 2013 में कहाँ कहाँ पेनल्टीज में अमेंडमेंट आई है, पेनल्टीज में और फाइन में अमेंडमेंट आई है। और अभी तक पेनल्टीज रिलेटेड अमेंडमेंट क्लासेस को अगर हम बात करें तो 3 क्लास हो चुकी हैं और आज फोर्थ क्लास है। पहली क्लास में मैंने बताया कि पेनल्टी कहाँ रिड्यूस हुई है, दूसरी क्लास में बताई ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहाँ पे इंप्रिजनमेंट खत्म हो गई है बट फाइन है, और तीसरा केस ऐसा बताया कि कहाँ कहाँ पूरा फाइन और पूरा इंप्रिजनमेंट और पूरी पेनल्टी खत्म हो गई है और वहाँ पे सेक्शन 450 के अकॉर्डिंग आपके ऊपर पेनल्टीज लगेंगी, और पूरा सेक्शन 450 भी मैंने बताया। तो आज फोर्थ क्लास और फोर्थ क्लास के अंदर हम बात करेंगे कि कौन कौन से ऐसे सेक्शंस हैं जहां कंपनीज एक्ट में डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टीज कर दिया गया है।
ये वीडियो देखने से पहले पहली तीन वीडियो जरूर देख लीजिएगा, नहीं तो ये वीडियो समझ में नहीं आएगी। और मैंने पहली वीडियो के अंदर डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टी क्या होता है वो मैं आपको बता चुका हूँ, और अब मैं डिटेल में बात नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी we have discussed. तो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टी का मतलब होता है जब law maker criminal non compliance को कन्वर्ट कर दे सिविल नॉन कंप्लाइंस में, क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस को कन्वर्ट कर दे सिविल नॉन कंप्लाइंस में, इसको बोला जाता है डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पेनल्टी। ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, दोबारा बोल रहा हूं, पहली वीडियो देख लेना, फुल डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। क्रिमिनल को कन्वर्ट कर दे, क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस को कन्वर्ट कर दे सिविल नॉन कंप्लाइंस में, तो sir that is the decriminalisation of penalty. तो लॉ मेकर ने यहाँ पे क्या किया, इन नीचे लिखे हुए सेक्शन में डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया। तो लॉ मेकर, अब मैं बार बार बोल चुका हूँ कि सेक्शंस के अंदर पूरे कंपनीज एक्ट में जहां जहां फाइन लिखा हुआ है या जहां जहां इंप्रिजनमेंट लिखा हुआ है उसको बोला जाता है क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस, और जहां जहां लाइबल टू पेनल्टी लिखा हुआ है, जहां जहां क्या लिखा हुआ है लाइबल टू पेनल्टी, उसको बोला जाता है सिविल नॉन कंप्लाइंस। और लॉ मेकर ने क्या किया, बहुत सारे सेक्शन में जहां जहां फाइन इंप्रिजनमेंट लिखा था उसको क्या कर दिया, लाइबल टू पेनल्टी में कन्वर्ट कर दिया। अब आप मुझे बताओ फाइन और इंप्रिजनमेंट को किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, पेनल्टी में कन्वर्ट कर रहे हैं, यानी क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस किस में कन्वर्ट हो रहा है, सिविल नॉन कंप्लाइंस में। तो जो मोर स्ट्रिक्ट प्रोविजन थे वो लेस स्ट्रिक्ट कर दिए गए हैं। क्या it's a big relief to the corporates और not? Yes sir. और एक चीज़ और इसके अंदर अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मैं बताना चाहूँगा इसके अंदर कि जो क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस फाइन और इंप्रिजनमेंट इंपोज कौन करता है, कोर्ट, और सर that is penalty कौन इंपोज करता है, आरओसी। तो ये हम लोगों को पता होना चाहिए, पहले भी बताया हुआ है, एक बार थोड़ा सा जल्दी से मैंने और इसके अंदर आपको बता दिया है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं without wasting time, let's see what is given now. सबसे पहले और जो जो बता रहा हूँ ये सब जून के लिए एप्लीकेबल हैं और ये जून के लिए एप्लीकेबल हैं। मैंने, अगर आप खुद चेक करें, ICSI के सप्लीमेंट आ रखे हैं बड़े सारे, और उन सप्लीमेंट के अंदर अगर आप चेक करेंगे तो वो सारे के सारे सप्लीमेंट के अंदर ये चीज़ें मेंशन की हुई हैं और कि ये अमेंडमेंट एप्लीकेबल हैं एग्जाम के लिए, और आप भी चेकआउट कर सकते हैं। Section 56 I would say that is section 56 deals with the transfer and transmission. अब ध्यान से देखो, मैं पहले दो तीन पेनल्टी पे बहुत ज़्यादा फोकस करूंगा ताकि आप समझ पाएं। अगर आप ट्रांसफर एंड ट्रांसमिशन के रिगार्डिंग, आप डिफॉल्ट करते हैं तो पहले ओल्ड प्रोविजन क्या था, देखो जरा, अरे ये क्या हुआ, अरे <laughs> पता नहीं भाई, पहले ओल्ड प्रोविजन क्या था, company shall be punishable with fine. और मैं आपको बता चुका हूं जहां जहां लिखा हुआ है पनिशेबल विद फाइन उसे क्या बोला जाएगा, क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस। तो punishable with fine what, minimum 25,000 रुपए, मैक्सिमम 5 लाख रुपए, and every officer of the company in default shall be punishable with fine. इन शब्दों को देखो, पनिशेबल कितना, मिनिमम 10,000 रुपीज, मैक्सिमम 1 लाख रुपए। तो पहले पेनल्टी क्या थी, सॉरी पेनल्टी कह रहा हूं, पहले प्रोविजन क्या था, किसी ने भी ट्रांसफर एंड ट्रांसमिशन सेक्शन 56 का कॉन्ट्रावीन किया तो company and officer in default punishable with fine, इतना इतना पनिशेबल मतलब क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस। लेकिन अब देखो न्यू प्रोविजन क्या है, company and officer in default Company and officer in default shall be liable to penalty of 50,000 only. Sir यानी यहाँ पर अमाउंट में तो चेंज आई रहा है, लेकिन सबसे बड़ा फर्क क्या है, पहले क्या लिखा था पनिशेबल विद ऑफेंस, यानी अब फर्क क्या हुआ, ये क्या बन गया सिविल नॉन कंप्लाइंस। पहले लॉ मेकर इसको क्या कंसीडर करता था, क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस। पहले यहां पर फाइन लगाने की पावर किसके पास थी, कोर्ट के पास। अब यहां पर पेनल्टी लगाने की पावर किसके पास है, आरओसी के पास। आरओसी पेनल्टी कौन से सेक्शन में लगाएगा, 454 में। और यहाँ पे कोर्ट के पास कौन से सेक्शन में पावर थी, 435 के अंदर। आपको क्या मेरी बात समझ में आ रही है? पहले प्रोविजन क्या था, अब क्या प्रोविजन है, क्या ये समझ में आ रहा है सर? ध्यान से समझो मेरी बात दोबारा। लो अमेंडमेंट समझने की जरूरत है सर, जो बता रहा हूं देखो ध्यान से, दोबारा सुन लीजिए। मुझे बस ये बता दीजिए पहले में और अब में क्या फर्क आ रहा है, जल्दी से बताइए। पहले क्या था, अगर आप गौर से देखेंगे, पहले पनिशेबल विद फाइन लिखा हुआ था। पहले क्या लिखा हुआ था, ध्यान से देखिए, पहले पनिशेबल विद फाइन लिखा हुआ था, here it is given punishable with fine, लेकिन अब क्या लिख दिया है, लाइबल टू पेनल्टी। क्या दोनों में फर्क है या नहीं है? पहले क्रिमिनल नॉन कंप्लाइंस था, अब सिविल नॉन कंप्लाइंस है। पहले प्रोविजन स्ट्रिक्ट था, अब लेस स्ट्रिक्ट है। Can we से, इसी को बोला जाता है decriminalisation of fine penalties. Can we say more strict provision को लेस स्ट्रिक्ट में कन्वर्ट कर दिया है। पहले ये पनिशेबल विद फाइन, इसको एडजुडिकेट कौन करता था, कोर्ट। कहां के चक्कर लगाने पड़ते थे, कोर्ट के पास। अब एडजुडिकेट कौन करेगा, ROC. This is called decriminalisation of penalty. क्या it is a big relief to the corporates? Answer is yes. Why it is a big relief to the corporate? क्योंकि सर can we से कन्विक्शन का चक्कर हट गया है, can we say criminal non compliance है तो पहले ज्यादा मुश्किल होती थी सर, अब चीजें रिलीफ रिलैक्स हो गई हैं। तो क्या है, मैं बोलूँ कॉर्पोरेट्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये। तो old provision converted into old provision के अंदर डीक्रिमिनलाइजेशन कर दिया गया है और लाइबल टू पेनल्टी कर दिया गया है। ये चीज़ मैं पहले ही बता चुका था, एक बार दोबारा बता दी। और नीचे अब जितने भी सेक्शन मैं आपको बताऊंगा उन सारे सेक्शन में ऐसा ही किया हुआ है, और बार बार अब मैं इसके ऊपर फोकस नहीं करूंगा कि फाइन कन्वर्टेड इनटू पेनल्टी, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। Is that okay? तो that is all about section 56 आपके सामने है। अगर सेक्शन एक बार दोबारा, सेक्शन 56, कोई भी व्यक्ति ट्रांसफर ट्रांसमिशन के सेक्शन को कॉन्ट्रावीन करेगा तो sir punishable with fine convert into liable to penalty, और फाइन अब सिर्फ पेनल्टी कितनी रह गई है, 25,000, सॉरी 50,000 रुपीज। तो that is in front of you. Is that okay with you? चलिए सर अब इसी नोट पे आगे बढ़ते हैं और इतनी बात आप समझ चुके हैं तो चलते हैं। Section 56, now section 86, charge related provision. अगर आप चार्ज के प्रोविजन को कॉन्ट्रावीन करते हो, सेक्शन 86 आपने सुना होगा, तो अगर आप चार्ज रिलेटेड प्रोविजन को अगर कॉन्ट्रावीन करते हो तो इन that very case पहले company shall be punishable with fine, company के ऊपर ये फाइन लगता था। क्या मैं बोलूँ कि जो चीज़ ओमिट हो चुकी है उसे पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है, हम उसे क्यों पढ़े जो ओमिट हो चुका है, उस पर क्यों दिमाग खराब करें, उस पर क्यों टाइम लगाएं, उस पर क्यों एनर्जी लगाएं। तो can we से सेक्शन 86 जो लोग जब चार्ज के रिगार्डिंग प्रोविजन कॉन्ट्रावीन करते हैं, कोई बता सकता है चार्ज के रिलेटेड कितने सेक्शन है? 77 to 87 sir. तो कोई भी अगर ये सेक्शन कॉन्ट्रावीन करता है तो सेक्शन 86 पनिश करता है, और सेक्शन 86 बोलता था कि ये पेनल्टी लगेंगे, लेकिन न्यू प्रोविजन क्या है, नोट करने वाली बात है, वहां पे भी पहले क्या लिखा था, punishable with fine. New provision क्या है, company shall be liable to penalty of 5 lakh and officer in default is shall be liable to penalty of 50,000 rupees. क्या मैं बोलूँ पनिशेबल विद फाइन हट गया, पेनल्टी आ गया, again decriminalisation of penalty. और सर अब कंपनी के ऊपर देखो इतने बड़े बड़े याद भी नहीं करने, can we से कंपनी के ऊपर पेनल्टी 5 लाख है, ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर पेनल्टी 50,000 रुपीज। सो सिंपल, मजा ही आ गया, याद करना भी आसान है। पहले कितना तामझाम था, 1 लाख 10 लाख, अब तो बड़ा आसान हो गया। याद कीजिए सर 86। आगे बढ़ते हैं सर, सेक्शन 88, अगर कोई भी company register of member maintain नहीं करती, section 88 register of member maintain नहीं करती, तो कंपनी, देखो दोबारा शब्द, ओल्ड प्रोविजन क्या था, पनिशेबल विद what, ये दुनिया भर की चीजें मौत तरह की कितना कितना लिखा हुआ है, क्या मैं बोलूं अब ये पढ़ने की जूती नहीं है। न्यू प्रोविजन क्या आ गया सर, मजा आ गया, छोटा सा प्रोविजन है, कंपनी शैल बी, इसको फोकस करें, लाइबल टू पेनल्टी, कंपनी के ऊपर 3 लाख रुपए and officer on default shall be liable to penalty of 50,000 rupees. क्या आप मुझे बताओ, इतने बड़े बड़े पैराग्राफ पढ़ने की जूती नहीं है, कितना आसान हो गया पेनल्टीज एंड ऑल। तो sir again decriminalisation of penalty, section 88। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेक्शन 89, सेक्शन 90, दो सेक्शन है दोस्तों, ध्यान से सुन लो। सेक्शन 89, सेक्शन 80, सेक्शन 89 डिस्कस करता है बेनिफिशियल इंटरेस्ट के बारे में, सेक्शन 90 डिस्कस करता है सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ऑनर के बारे में। सर सेक्शन 89 और section 90 I am telling you बड़े ही बेहतरीन सेक्शन है। अगर आप चाहते हैं 89 और 90 इन दो सेक्शन के ऊपर डिटेल एनालिसिस देखना, तो मेरी ऐप Academy99 पे जाइए, वहां पे सेक्शन 89 और 90 की फुल डिटेल एनालिसिस अवेलेबल है free of cost. And I am telling you, जो एनालिसिस आपको वहां देखने को मिलेगी पूरे इंडिया में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। I am telling you, जो कंटेंट आपको वहां देखने को मिलेगा कहीं देखने को नहीं मिलेगा। सुपर्ब एनालिसिस की हुई है। Section 89, section 90 absolutely free of cost, available only on our app Academy 99। Anyway sir, section 89 किससे डील करता है? बेनिफिशियल इंटरेस्ट के रिगार्डिंग। और सेक्शन 90 किससे डील करता है? सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ओनर के रिगार्डिंग। अब मैं आपको यहाँ पे इस क्लास में बेनिफिशियल इंटरेस्ट क्या होता है, सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ओनर क्या होता है, उसके बारे में डिस्कस नहीं कर सकता क्योंकि काफी टाइम कंज्यूमिंग कॉन्सेप्ट है। देखना चाहते हो तो मैं बता चुका हूं, आप ऐप पे जाके देख सकते हैं। आप ध्यान से सुन लो, सेक्शन 89 क्या कहता है। सेक्शन 89 कहता है वो शेयर होल्डर, कोई भी कंपनी का शेयर होल्डर, अगर वो कंपनी का शेयर होल्डर है और उसे पता है कि शेयर होल्डर मैं हूं लेकिन बेनिफिशियल इंटरेस्ट किसी और का है, तो वो शेयर होल्डर कंपनी को इस बात की इंटीमेशन देगा MGT 4 में। क्या खबर देगा कि भले ही शेयर होल्डर मैं हूं, भले ही रजिस्टर्ड ओनर मैं हूं, बट बेनिफिशियल ओनर कोई और है। शेयर होल्डर इसकी खबर कंपनी को MGT 4 में देगा और कंपनी इस बात की खबर ROC को देगी MGT 6 में। I repeat, शेयर होल्डर, दोबारा सुन लो, शेयर होल्डर कंपनी को बताएगा अगर मैंने शेयर खरीद लिया, मैं रजिस्टर्ड ओनर हूं, लेकिन मेरा बेनिफिशियल ओनर कोई और है, तो in that very case law maker कहता है हे शेयर होल्डर, अगर बेनिफिशियल ओनर कोई और है, मतलब तूने बस शेयर खरीदे हैं लेकिन उसका शेयर का मालिक एक्चुअली कोई और है, तो तू कंपनी को साफ साफ बता दे MGT 4 में कि बेनिफिशियल ओनर कौन है, और कंपनी इस बात की खबर ROC को बता देगी MGT 6 में कि भाई यहाँ पे इस शेयर होल्डर ने क्या इंटीमेट किया है हमको कि हमारा बेनिफिशियल ओनर कोई और है। तो सेक्शन 89 में मोटा मोटा दो मुद्दे हैं। शेयर होल्डर को कंपनी को बताना है MGT 4 में कि मेरा बेनिफिशियल ओनर कौन है, और कंपनी ROC को बताएगी कि हमें क्या इंटीमेशन शेयर होल्डर ने दी है। अब ध्यान से सुन लीजिएगा, अगर किसी भी व्यक्ति को बेनिफिशियल इंटरेस्ट MGT 4 में बताना है और उसने MGT 4 में नहीं बताया कंपनी को, तो इन that very case पहले क्या था, पनिशेबल विद फाइन इतनी, लेकिन अब लॉ मेकर बोलता है such person shall be liable to penalty of 50,000 rupees and in case of continuing failure with a further penalty of 200 for each day after first during which such failure continue subject to a maximum 5 lakh. Again decriminalization हो गया, पहले पनिशेबल विद फाइन था, अब लाइबल टू पेनल्टी हो गया। Is that okay? और एक चीज सुन लो, अब फाइन इस याद कर लो, 50,000 वन टाइम फाइन लगेगा, फिर 200 रुपये पर डे लगेगा, और ये 200 रुपये 200 रुपये कर करके मैक्सिमम 5 लाख लगेगा, मैक्सिमम 5 लाख रुपए लग जाएगा। तो that is all about section 89। अगर शेयर होल्डर ने कंपनी को नहीं बताया। अब सर अगर कंपनी ने ROC को इंटीमेट नहीं किया MGT 6 में, तो लॉ मेकर कहता है अगर कंपनी इंटीमेट ना करे किसको, ROC को, तो पहले कंपनी के ऊपर फाइन था punishable with fine so and so, और ये भी हट गया है। अगर कंपनी ने ROC को बताना था, कंपनी ने ROC को बताना था, और कंपनी ने ROC को बताना था कौन से फॉर्म में, MGT 6 में, और अगर कंपनी ये काम करना भूल गई तो company and every officer of the company who is in default shall be liable to penalty. Again liable to penalty कितनी, 1000 रुपए for each day during which such failure continue subject to maximum 5 lakh and in case of company and 2 lakh in case of officer in default. तो यहाँ पे फाइन है that is 1000 per day in simplified words, लेकिन ये हजार हजार रुपए लग के कंपनी के ऊपर मैक्सिमम कैप है 5 लाख रुपए और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर मैक्सिमम कैप है 2 लाख रुपए। फटाफट टेप लो भाई, फटाफट टेप लो। मुझे बताओ जल्दी से, मुझे बताओ जल्दी से यहाँ पे क्या क्या ड्रामा चल रहा है। क्या मैं बोलूँ यहाँ पर शेयर होल्डर को, हेलो सुन लो भाई, यहाँ पे शेयर होल्डर को किसको बताना था, कंपनी को बताना था। शेयर होल्डर को किसको बताना था भाई, कंपनी को बताना था। क्या बताना था कंपनी को, बोल दो जरा, क्या बताना था कंपनी को, कौन से फॉर्म में बताना था, MGT 4 में। क्या बताना था कि मेरा बेनिफिशियल ओनर कौन है। और अगर शेयर होल्डर ने ये बात कंपनी को नहीं बताई तो शेयर होल्डर के ऊपर लाइबल टू पेनल्टी कितनी, इतनी। और कंपनी ने कौन से फॉर्म में बताना था ROC को, MGT 6 में। और अगर कंपनी ने ROC को MGT 6 में नहीं बताया तो sir company and officer in default के ऊपर लाइबल टू पेनल्टी कितनी, इतनी। समझ में आ रहा है कुछ? Section 89 I am talking about. आगे बढ़ते हैं सर, सेक्शन 89।
चल भाई, now section 89, section 90, अब ध्यान से सुन लो। Section 90 is all about SBO बोलते हैं, significant beneficial owner, and I am telling you हर बच्चे को ये SBO का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। स्ट्रांगली रिकमेंड सेक्शन जरूर देखिएगा 89 और 90 क्या कहते हैं। अब सुनो मेरी बात, सेक्शन इसमें क्या है, कोई भी शेयर होल्डर जिसके पास equal to more than 10% share holding है, कोई भी शेयर होल्डर जिसके पास कंपनी की टोटल 10% शेयर होल्डिंग है, कोई भी शेयर होल्डर जिसके पास कंपनी की 10% शेयर होल्डिंग है, वो कंपनी को बताएगा बैन वन फॉर्म में कि हाँ मैं मेरे पास इतनी शेयर होल्डिंग है, that is मेरे पास 10% की बेनिफिशियल ओनरशिप है, and he will be treated as a significant beneficial owner. कई बार स्टूडेंट बोल देता है सर सेक्शन में तो 25% लिखा है। मेरे भाई 25% लिखा है, लेकिन साथ में ये भी देखो एज में भी प्रिस्क्राइब भी लिखा है, और एज में भी प्रिस्क्राइब पढ़ोगे तो वहाँ पे प्रिस्क्राइब 10% किया हुआ है। तो सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ओनर 25% पे नहीं बनेगा, 10% पे बनेगा, सीधा रूल एज वेल। तो यहाँ पर सर जो शेयर होल्डर है अगर उसके पास 10% शेयर होल्डिंग है तो वो SBO माना जाएगा, और शेयर होल्डर को कंपनी को बताना पड़ेगा I am a significant beneficial owner BAN 1 में, और कंपनी किसको बताएगी, ROC को, कि इस शेयर होल्डर ने, मान लो शेयर होल्डर का नाम है राम, तो राम किसको बताएगा, कंपनी को, I am SBO BAN 1 में, और कंपनी बताएगी ROC को कि राम ने हमें ये इंटीमेशन दी है बैन 2 में। Is that okay? तो जैसे 89 में 2 पॉइंट थे, यहाँ पे भी 90 में 2 पॉइंट। अब सुनो ध्यान से, अब आप मुझे बताओ जरा यहाँ पे शेयर होल्डर ने कंपनी को क्या बताना है? शेयर होल्डर ने कंपनी को बताना है कौन से फॉर्म में बेटा, बैन 1 में, और क्या बताना है, that I am a significant, I am a SBO। और अगर ये शेयर होल्डर नहीं बताता तो पहले क्या था, पनिशेबल विद फाइन, अभी हट गया है, अब क्या आएगा, such person shall be liable to penalty कितना, 50,000 rupees one fine, and daily fine कितना है, 1000 रुपये पर डे, और subject to maximum limit 2 lakh rupees. Is that okay with you? लेकिन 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 दोस्तों कंपनी ने ROC को कौन से फॉर्म में बताना है कि हमें राम से क्या डिक्लेरेशन मिली है, that is in BAN 2। और अगर कंपनी इस बात की खबर नहीं देती ROC को तो पहले फाइन पेनल्टी क्या थी आपके सामने, company shall be punishable with fine. Again I would say जो चीज ओमिट हो गई हम उसे क्यों पढ़े, अबे हटाओ इसे। तो यहाँ पे क्या लिखा है, company shall be liable to penalty, again decriminalisation of penalty, कितना बोलो, 1 lakh, and in case of continuing failure, तो लिख लो कंपनी के ऊपर लगेंगे 1 लाख, एंड डेली फाइन कितना, 500 रुपये, और मैक्सिमम कितना, मैक्सिमम जाएगा 5 लाख रुपए आपके सामने, ये कंपनी के ऊपर लग गया। आगे बढ़ते हैं सर, उसके बाद ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर देख लेते हैं। ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर shall be liable to penalty of 25,000 रुपये and with a further penalty of daily fine, that is daily fine कितना है, 200 रुपये, इस पे डेली फाइन कितना, ये 5,000 नहीं है भाई, हाँ मैं अभी कहूँ 5,000 कैसे, 500 रुपये, ठीक है। और डेली फाइन that is 200 रुपये और मैक्सिमम कैप 1 लाख रुपीज़। तो that is officer in default. I think so simple it is, so easy this is. तो आप लोगों को क्लियर है। तो सेक्शन 89 सेक्शन 90 बहुत इंपॉर्टेंट है सर। SBO कौन होते हैं, everybody should know. Anyways आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेक्शन 92 के ऊपर आ चुके हैं हम लोग, एनुअल रिटर्न। क्या आपको पता है कुछ कंपनी के अंदर एनुअल रिटर्न PCS certify करता है, तो क्या उसे सही तरीके से PCS को सर्टिफाई करना चाहिए? यस। क्या उसे सेक्शन 92 के कंप्लायंस करने चाहिए सर्टिफिकेशन के दौरान? यस। तो पहले था अगर PCS नहीं करता सेक्शन 92 को कंप्लाई तो shall be punishable with fine, criminal non compliance इतना इतना, but now such PCS shall be liable to penalty of 2 lakh rupees. तो can we say decriminalisation of penalty. आगे बढ़ते हैं sir, section 105 canvassing of proxy. Sir canvassing of proxy में ऐसा लिखा था कि कंपनी का कोई भी ऑफिसर किसी को भी प्रॉक्सी अपॉइंट करने के लिए इंड्यूस नहीं करेगा। अभी इन सिंपल वर्ड यही समझ लीजिएगा कि कंपनी का कोई भी ऑफिसर किसी भी शेयर होल्डर को इंड्यूस नहीं करेगा प्रॉक्सी अपॉइंट करने के लिए, और अगर कर रहा है तो गलत है, and that is maximum punishable with maximum fine 1 lakh rupees. और नाउ ये रिड्यूस होके 1 लाख से 50,000 हो गया एंड वो भी लाइबल टू पेनल्टी हो गया। तो पहले पनिशेबल विद फाइन था 1 लाख, अब लाइबल टू पेनल्टी है 50,000। Decriminalisation of fine penalties, section 105। Are you getting, are you enjoying this? मैं देखो मैंने सारे सेक्शन को स्टेप बाय स्टेप नहीं किया, एक बाय एक नहीं किया। आप सोच के देखिए हर सेक्शन को हमने रिमूव कि किस तरीके से ऑर्गेनाइज किया, कहाँ कहाँ पेनल्टी रिमूव हो गई है, कहाँ कहाँ डीक्रिमिनलाइजेशन हो गया, ताकि एक साथ ही सारी चीज़ें समझने में आसानी रहे। तो that is sir बड़ी बड़ी मेहनत लगी इन चीज़ों के ऊपर। एनीवेज सर आगे बढ़ते हैं, आ जाओ सर नेक्स्ट सेक्शन पे आ जाओ। सेक्शन 124 क्या कह रहा है दोस्तों? सेक्शन 124 आपको पता है अगर 30 दिन में डिविडेंड नहीं दिया तो सर जो डिविडेंड का पैसा है वो आप अनपेड अनक्लेम्ड डिविडेंड अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे, और अगर ऐसा नहीं किया तो company shall be punishable with fine. Again punishable with fine लिखा है, लेकिन अब ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब देखो क्या लिखा है, company shall be liable to penalty. क्या हो गया, कंपनी shall be liable to penalty of 1 lakh rupees. तो मैं सिंप्लीफाइड लिख देता हूँ, अबे चल ही नहीं रहा। Company shall be liable to penalty, company पे 1 लाख रुपए लगेंगे। फिर बेटा डेली फाइन दे रखा है कितना, 500 रुपये। And such failure subject to maximum, और मैक्सिमम लिमिट है 10 लाख रुपए। ठीक है सर, ये हो गया। And every officer of the company who is in default shall be liable to penalty of 25। तो सर ऑफिसर के ऊपर फाइन पेनल्टी कितनी, सॉरी पेनल्टी कितनी है, 25,000 रुपये, 25K।
25K, ठीक है सर। और डेली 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 फाइन कितना है? That is 100 रुपये। और मैक्सिमम कितना है? मैक्सिमम लिमिट 2 लाख रुपये। तो देखो सर पूरा लिखा भी हुआ है। अगेन I would say ये नोट्स अगर आपको चाहिए जो ये मैंने बना रखे हैं जिससे हम पढ़ रहे हैं, तो ये नोट्स आपको मिल सकते हैं again on my app Academy 99। Anyways free of cost they are available. Yes, आगे बढ़ते हैं सर। सेक्शन 134। सेक्शन 134 बोलता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट के ऊपर कौन साइन करेगा। पढ़ा होगा आपने सेक्शन 134 कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट के ऊपर कौन साइन करेगा। तो इन that very case अगर आप वो साइन कर रहे हैं तो 134 को कंप्लाई करें। तो लॉ मेकर कहता है company shall be punishable with fine minimum 50,000, maximum again दिया हुआ है। अब लॉ मेकर कहता है अगर आपने 134 का कॉन्ट्रावेंशन किया तो company shall be liable to penalty of 3 lakh and every officer of the company who is in default shall be liable to penalty of 50,000 rupees. तो can we say liable to penalty? और कितना आसान हो गया याद करना। I am telling you, अलग अलग पेपर में अब की बार पेनल्टी के ऊपर, अमेंडमेंट के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। CS executive company law, CS final corporate dispute, CS final due diligence, that is corporate restructuring, drafting, किसी भी पेपर में ये अमेंडमेंट जरूर पूछी जा सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। एनीवेज सेक्शन 134, सेक्शन 135 मैं आपको बता दूं CSR के रिगार्डिंग जो पेनल्टी में अमेंडमेंट आई है वो आपके ICSI module ने नहीं डाली है, जो सप्लीमेंट इन्होंने इशू किया है, इसलिए मैंने वो यहाँ पे नहीं, मैं यहाँ पे आपको नहीं करा रहा हूँ क्योंकि ICSI ने सप्लीमेंट में नहीं डाला है। Is that okay? ये सारी पेनल्टी एक्चुअली मैंने कहाँ से देखी मैं आपको बता दूं। ICSI का जो CS executive का स्टडी मैट है, CS executive का जो स्टडी मैट है उसके अंदर उन्होंने स्टडी मटेरियल के अंदर उन्होंने क्या किया है, एक सप्लीमेंट डाला है कंपनी लॉ के लिए। तो सर ये सारी अमेंडमेंट कंपनी लॉ के लिए ही है। तो अगर कंपनी लॉ के पेपर के लिए, CS executive के कंपनी लॉ के पेपर के लिए जोन जोन सी अमेंडमेंट एप्लीकेबल ICSI ने करवा दी है, वो तो हर पेपर के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगी। तो हमने कंपनी लॉ का जो सप्लीमेंट है उसे देखा और ये मैं जितनी अमेंडमेंट आपको करवा रहा हूं उस सप्लीमेंट में ICSI के उस सप्लीमेंट में है जो जून 2021 के लिए एप्लीकेबल है। Are you getting? तो जो जून 2021 के लिए ऑलरेडी एप्लीकेबल है और जो CS executive company law के लिए एप्लीकेबल है, तो आप मुझे बताओ वो CS final के लिए या और किसी पेपर के लिए एप्लीकेबल क्यों नहीं होगी? जब CS executive के लिए तुम एप्लीकेबल करवा रहे हो कंपनी लॉ में, तो डेफिनेटली बाकी के जो पेपर हैं CR या कॉर्पोरेट डिस्प्यूट डेफिनेटली वहां पे भी एप्लीकेबल होगा। Are you getting my point? Anyways तो CSR क्यों नहीं कर रहे हैं, CSR की अमेंडमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि सप्लीमेंट में नहीं है। So simple. चलो ठीक है। 143 भाई साहब ये आएगा पेपर में, लिख लो। Reporting of fraud. Sir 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 reporting of fraud, क्या आपको मालूम है कंपनी के अंदर तीन तरीके के ऑडिटर होते हैं, practising chartered accountant, practising company secretary, practising cost management accountant. ओहो, हमारे CS, एक सेकंड रुक जाओ मेरे भाई, एक सेकंड, सॉरी सॉरी सॉरी, गलती कर दी मैंने, और गलती ये कर दी कि हमने अपने CS का नाम नीचे कैसे लिख दिया, वो तो सबसे ऊपर है, he is above all. तो practising company secretary, practising chartered accountant, practising cost management accountant. तो सर प्रैक्टिसिंग COMPANY SECRETARY कौन सी ऑडिट करता है? Secretarial audit. Statutory audit कौन करता है? स्टैचुरी ऑडिटर, PCA। और एक और होती है यार वो कॉस्ट ऑडिट, कॉस्ट ऑडिट एब्सोल्युटली। तो वो कौन करते हैं? That is practising cost management accountant. और हमारे बोला जाता है the three pillars of the corporates, PCS, PCA, PCMA, CA, CS, CMA। Anyways, तो रिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड, तो जब ये तीन लोग ऑडिट कर रहे हों, जब ये तीन लोग ऑडिट कर रहे हों और इनको कुछ घपले का पता चले, घपले का पता चले, तो इनको फ्रॉड की रिपोर्टिंग करनी है। और अगर तुम्हें घपले का पता चला और तुमने रिश्वत लेके वो फ्रॉड की रिपोर्टिंग नहीं करी, क्या ये अच्छी बात है? ये बहुत बुरी बात है। तो all provision the such professional, such professional बोले तो CA, CS, CMA, punishable with so and so. But अब क्या है, such professional shall be liable to penalty in case of listed company 5 lakh, in case of unlisted company 1 lakh रुपए। तो सर CA, CS, CMA सावधान हो जाइए, लिस्टेड कंपनी में अगर फ्रॉड का पता चला और तुमने नहीं बताया तो 5 लाख लगेंगे, और सर अनलिस्टेड कंपनी में फ्रॉड का पता चला नहीं बताया तो 1 लाख लगेंगे। और ये अप टू नहीं है, एग्जैक्ट है। तो sir that is 143, very very and very important amendment 143। आ जाओ sir 178, it deals with what? 178 किससे डील करता है सर? सर मैं बताना चाहता हूं 178 deal with the nomination remuneration committee and stake holder relationship committee. और अगर कंपनी ने डिफॉल्ट किया तो company shall be punishable with fine and all. तो ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्या लिखा है, अगर 178 का डिफॉल्ट किया, 178 का डिफॉल्ट बोले तो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी और स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी बनाने में डिफॉल्ट किया तो company shall be liable to penalty of 5 lakh, every officer shall be liable to penalty of 1 lakh. Decriminalization of penalty लिखा था punishable with fine, अब लिखा है liable to penalty. Oh, is that okay? Is that okay with you? Absolutely. Next, 178. 184 sir, that is interested director. Interested director, that is every director जो इंटरेस्टेड है उसे अपना इंटरेस्ट डिस्क्लोज करना पड़ेगा, और अगर उस भाई ने अपना इंटरेस्ट डिस्क्लोज नहीं किया तो such director shall be punishable with imprisonment maximum 1 year, fine, you know that. अब क्या लिखा है, such director shall be liable to penalty of 1 lakh rupees. Is that okay? 184 contravene किया तो such director shall be liable to penalty of 1 lakh rupees, decriminalisation of fine penalties. Anyways आगे बढ़ते हैं सर। 184. 187 सर, आपको पता होना चाहिए कि एक कंपनी सिर्फ अपने नाम पे इन्वेस्टमेंट कर सकती है, कुछ एक्सेप्शंस भी होती हैं, and I am telling you बड़ा डेडली सेक्शन है भाई 187। तो एक कंपनी सिर्फ अपने नाम पे इन्वेस्ट कर सकती है, लेकिन किसी और के नाम पे क्या इन्वेस्ट कर सकती है, कुछ एक्सेप्शन है 187 में। और अगर 187 का कॉन्ट्रावेंशन किया तो company shall be punishable with so and so, पढ़ने की जरूरत नहीं है।
चेंज हो गया है, अमेंडमेंट आ गई है। Company shall be liable to penalty of 5 lakh and every officer of the company shall be liable to penalty of 50,000 rupees. बेटे ये याद करनी है पेनल्टीज, ये सब सुन के नहीं जानी, समझ में आ रही है? ये पढ़ के जानी है, याद करनी है। एग्जाम में भी आ सकती है, फाइनल में भी आ सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट है सर, छोटी छोटी चीजें हैं, बड़ी important. Is that okay with you? चलो सर, देखिए सर, अब <clears throat> हम लोग आ गए हैं, that is अब हम इस पड़ाव पे आ गए हैं कि अब हम डिस्कस करें सेक्शन 188 को। और मैं आपको बताऊं, अब की बार सेक्शन 188 के अंदर एक बड़ी गजब की अमेंडमेंट आई है और कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020। सर इसने कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने अमेंडमेंट की है सेक्शन 188 में, और सेक्शन 188 के अंदर सेक्शन 188 किसके रिगार्डिंग है? Related party transaction. Related party transaction section 188, और I am telling you क्या बेहतरीन सेक्शन है section 188। I am telling you क्या बेहतरीन चीज़ है और क्या बनाया है बनाने वाले ने। और सेक्शन 188 इन our class हम नॉर्मली इस एक सेक्शन पे तकरीबन 7 से 8 घंटे लगा देते हैं, और I am telling you even after 7 to 8 hour फिर भी बची जाती हैं चीज़ें, क्योंकि you know that endless section है, दिन रात अगर आप इसे पढ़ते रहेंगे तो नई नई चीज़ें निकलती रहेंगी। तो section 188 I am telling you one of the best section under Companies Act, बहुत डिटेल एनालिसिस गिवन है सेक्शन 188 में। तो लॉ मेकर कहता है, अब समझते हैं कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने क्या क्या पढ़ रहे हैं कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने सेक्शन 188 के अंदर क्या अमेंडमेंट किया। और मैं आपको बता दूं वो अमेंडमेंट ये है, अमेंडमेंट भी फाइन पेनल्टीज के अंदर की। अब ध्यान से सुनना, अगर कोई कंपनी, अगर कोई डायरेक्टर 188 का नॉन कॉन्ट्रावेंशन करता है, दोबारा सुनना, अगर कोई डायरेक्टर 188 का कॉन्ट्रावेंशन करता है तो ओल्ड प्रोविजन क्या था, अब इसको ध्यान से सुनना पहले मेरी बात और इसमें लगाएंगे टाइम। सेक्शन 188 बता रहा हूं, सेक्शन 188 की फाइन पेनल्टी की अमेंडमेंट बता रहा हूं। अगर कोई डायरेक्टर, ध्यान से सुनो, अगर 188 को कॉन्ट्रावीन करता है तो such director employee shall be punishable with imprisonment, shall be punishable with imprisonment of 1 year और फाइन 25,000 और मैक्सिमम 25 लाख, और अगर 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 सॉरी 25,000 एंड मैक्सिमम 5 लाख और both. In case of company unlisted company such director shall be punishable with fine 25,000 और मैक्सिमम 5 लाख। दोबारा सुन लो, पहले प्रोविजन क्या था ये दोबारा सुनो। अगर कोई भी डायरेक्टर, इसे याद करो यार, इसे समझने से पहले, अगर कोई भी डायरेक्टर, ओल्ड क्या था, कोई भी डायरेक्टर, अगर मैं बताता हूं भाई, मैं बताऊंगा तुम्हें, रुक जाओ 2 मिनट, ऐसे बात ऐसे मजा नहीं आएगा इसके अंदर। मैं क्या कह रहा हूं, पहले ओल्ड, आप बोलोगे सर आपने तो ओल्ड अभी तक पढ़ाया नहीं, अब क्यों पढ़ा रहे हो? बेटे यहाँ ओल्ड ही पढ़ना है, ओल्ड पढ़ के ही समझ में आएगा यहाँ पे कहानी हो क्या रही है। अब सुनो, सुन लो मेरी बात ध्यान से। ओल्ड प्रोविजन क्या था, अगर कोई भी डायरेक्टर, अब ये याद कर लो बेटो, अगर कोई भी डायरेक्टर 188 को कॉन्ट्रावीन करता है तो इन that very case अगर लिस्टेड कंपनी है और अगर अनलिस्टेड कंपनी है तो लिस्टेड कंपनी में जेल में जाना पड़ेगा, 1 ईयर इंप्रिजनमेंट लिखा हुआ है और फाइन लगेगा। और फाइन कितना था जरा देख लो, 25,000 और फाइन लगेगा, शिट, फाइन लगेगा कितना, मिनिमम 25,000, मैक्सिमम कितना था भाई, मैक्सिमम 5 लाख। और अगर अनलिस्टेड कंपनी है भाई मेरे बच्चे, क्या है, अनलिस्टेड कंपनी है, तो अनलिस्टेड कंपनी, ये लिस्टेड कंपनी हो गई, अनलिस्टेड कंपनी है तो इंप्रिजनमेंट नहीं है, इंप्रिजनमेंट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 25,000 5 लाख है, तो फाइन लगेगा 25,000 और 5 लाख। ये था ओल्ड प्रोविजन, ये था old provision, is that okay with you? ये था old provision, is that okay? ये ओल्ड वाला याद करना है तभी मजा आएगा। लेकिन न्यू क्या आ गया, in case of listed company such director shall be liable to penalty of 25 lakh रुपए, in case of unlisted company such director shall be liable to penalty of 5 lakh. अब देखो नया क्या आ गया, अब नया ये आ गया है, डायरेक्टर अगर आरपीटी के सेक्शन का डिफॉल्ट करता है तो सर अगर लिस्टेड कंपनी है और अगर अनलिस्टेड कंपनी है तो लिस्टेड कंपनी के अंदर डिफॉल्ट करता है तो लाइबल टू पेनल्टी 25 लाख रुपए डायरेक्ट, और अनलिस्टेड कंपनी है लाइबल टू पेनल्टी 5 लाख रुपए डायरेक्ट। बात खत्म हो गई। Hope you understand that. अब आप मुझे बताओ यहाँ से यहाँ से क्या फर्क लग रहा है, यहाँ से और यहाँ से क्या फर्क लग रहा है, कोई बता सकता है मुझे? मुझे बताओ यहाँ पे प्रोविजन में क्या फर्क लग रहा है दोनों में। इसको अब ध्यान से समझना मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आप गौर से देखें, सेक्शन की गहराई तक जाएं तो इसके अंदर गौर से देखो इंप्रिजनमेंट हट गई है। यहाँ पे क्या था बच्चों, इंप्रिजनमेंट का प्रोविजन था, और मैं यहाँ पे कह रहा हूँ इंप्रिजनमेंट हट गया। न्यू सेक्शन में इंप्रिजनमेंट कहीं भी नहीं है। दूसरा, ये क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था और ये सिविल नॉन कंप्लायंस में कन्वर्ट हो गया है। तीसरा, यहाँ पे अगर आप गौर से देखें बच्चों फाइन, अगर आप गौर से देखें फाइन 25,000 और 5 लाख थी, लेकिन लिस्टेड कंपनी के अंदर क्या मैं बोलूँ जो फाइन है वो 25 लाख रुपए आ गया है। Can we से फाइन बढ़ा दिया गया, सॉरी फाइन कह रहा हूँ, सॉरी, न्यू अमेंडमेंट के बाद can we से पेनल्टी का अमाउंट बढ़ा दिया है। पहले पेनल्टी कितनी थी मुझे बताओ, बताओ ना यार, पहले पेनल्टी कितनी थी, मिनिमम 25,000 मैक्सिमम 5 लाख, और यहाँ पे मिनिमम 25,000 मैक्सिमम 5 लाख। लेकिन लिस्टेड कंपनी के केस में भले ही इंप्रिजनमेंट हटा दी गई है लेकिन पेनल्टी 25 लाख कर दी, और अनलिस्टेड कंपनी के केस में 5 लाख कर दी गई है। Hope you understand what I am saying. तो प्रोविजन लेस स्ट्रिक्ट नहीं है, स्टिल the provision strict, और पेनल्टी दबा कर ठोकी है डायरेक्टर के ऊपर अगर कोई डायरेक्टर डिफॉल्ट कर देता है तो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सेक्शन 188 के अंदर हुआ क्या है? Again decriminalisation of penalties, decriminalisation of penalty, is that okay with you? तो that is section 188 के अंदर क्या चेंज आया है, समझ में आई बात? लेकिन सेक्शन 188 अगर आप पढ़ोगे तो सर इसको आपको एक सेक्शन 164 के साथ भी कनेक्ट करना पड़ेगा। You have to connect section 188 with section 164। क्या अमेंडमेंट पहले ये बताओ, 188 की अमेंडमेंट समझ में आई नहीं आई? यस, 188 के अंदर अमेंडमेंट क्या है ये मैंने आपको समझा दिया है। चलिए अब चलते हैं, मैं आपको लेके चलता हूं सर। <coughs> अब हम आपको लेके चलते हैं कि 188 और 164 की अमेंडमेंट कैसे पढ़नी है। देखो जरा, कनेक्टिविटी बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुन लेना मेरी बात। अब कनेक्टिविटी, हम बात करेंगे कनेक्टिविटी के बारे में। देखो सर, <coughs> देखिए एक सेक्शन है 164 डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर। एक सेक्शन है कौन सा, 164। अब ध्यान से सुन लो जरा। एक सेक्शन है बच्चों सेक्शन 164 डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर का सेक्शन है। और सेक्शन 164 दो सब सेक्शन में डिवाइड है, sub section 1, sub section 2। Sub section 1 की अभी हम बात कर रहे हैं कि एक व्यक्ति अगर अनसाउंड माइंड है, इंसॉल्वेंट है, तो वो डायरेक्टर नहीं बन सकता, is disqualified to become director. और इसमें बड़े सारे क्लोज हैं A B C D E F G। अब यहाँ पे हम सेक्शन 164 तो नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें कनेक्टिविटी पढ़नी है 164 सब सेक्शन 1 क्लोज जी के साथ। किसके साथ कनेक्टिविटी है? 164 sub section 1 clause G read with section 185 sub section 5, जहां पर पेनल्टी डीक्रिमिनलाइजेशन हुआ है। अब 164 सब सेक्शन 1 क्या बोलते हैं? <coughs> सेक्शन 164 सब सेक्शन 1 बोलता है, सेक्शन 164 सब सेक्शन 1 बोलता है कि एक व्यक्ति डायरेक्टर नहीं बन सकता, एक व्यक्ति डायरेक्टर नहीं बन सकता अगर वो अनसाउंड माइंड है, अगर वो इंसॉल्वेंट है, clause C, clause D, clause E, clause F, जो भी लिखा होगा। फिर क्लोज आता है जी। फिर ये 164 सबसेक्शन 1 क्लोज जी बोलता है एक व्यक्ति डायरेक्टर नहीं बन सकता if he has been convicted of an offence dealing with RPT in the last 5 year। अगर किसी भी व्यक्ति ने, अगर कोई भी पर्सन ऐसा है, अगर उस पर्सन ने इस कंपनी में, अगर उस पर्सन ने इस कंपनी में, हाँ जी, अगर ये व्यक्ति ने 188 का कॉन्ट्रावेंशन किया है, कब किया है? अपने पिछले 5 साल में कभी भी एक बार किया है, तो वो व्यक्ति सर डायरेक्टर नहीं बन सकता है, disqualified to become a director. लेकिन कब नहीं बन सकता? If he has been convicted under section, if he has been convicted under section 188। अगर कन्विक्टेड का मतलब क्या होता है, लिखिएगा, What is the meaning of convicted? Meaning of conviction, meaning of convicted, meaning of convicted लिखिए। <coughs> मैं आपको बता दूं, हमारे देश में दो तरीके के केस होते हैं, एक होता है सिविल केस, एक होता है क्रिमिनल केस। एक होता है सिविल केस, एक होता है क्रिमिनल। ध्यान से सुन लो मेरी बात, अब ये मजाक नहीं हो रहा है। हमारे देश में दो तरीके के केस होते हैं बेटा, एक होता है सिविल केस, एक होता है क्रिमिनल केस। और आप सबने सुना होगा सिविल केस में कोर्ट डिक्री देता है, <coughs> सिविल केस में कोर्ट क्या देता है? डिक्री देता है। और जब क्रिमिनल केस की बात आती है तो in that very case, criminal case में कोर्ट पहले पहले कन्विक्ट करता है <clears throat> and then sentence देता है, सजा सुनाता है। <clears throat> पहले कन्विक्ट करता है फिर सेंटेंस सुनाता है। मेरी बात दोबारा सुनो, हमारे देश में दो तरीके के केस हैं, एक सिविल केस है, क्रिमिनल केस है। सिविल केस में कोर्ट क्या देता है? डिक्री प्लस जजमेंट देता है। समझ में आ रही बात? लेकिन क्रिमिनल केस में कोर्ट पहले कन्विक्ट करता है और उसके बाद सेंटेंस, सजा सुनाता है। कन्विक्ट का मतलब होता है कि कोर्ट बोलता है कि यस, आपके खिलाफ सारे सबूत साबित हो गए हैं और हम आपको दोषी करार देते हैं। जब कोर्ट ये बोलता है कि हम आपको दोषी करार देते हैं, इसको बोला जाता है कन्विक्ट। और उसके बाद फिर कोर्ट बोलता है, जज साहब बोलते हैं कि हम आपको सजाए मौत दे रहे हैं या हम आपको दो साल की जेल सुना रहे हैं, that is called sentence. That is called what? Sentence. Is that okay with you? Is that okay with you? तो मेरी बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपको? हाँ जी। तो सिविल केस होता है तो कोर्ट डिक्री सुनाता है, क्रिमिनल केस में पहले कन्विक्ट। कन्विक्ट का मतलब क्या होता है? दोषी करार करना, और फिर सेंटेंस मतलब सजा सुनाना। एक चीज और बताऊं, कोर्ट जज साहब ने बोला हम आपको दोषी करार देते हैं, मंडे को हियरिंग चल रही थी और जज साहब बोले हम आपको दोषी करार देते हैं, is that okay with you? तो जज साहब ने आपको दोषी करार दे दिया। अब जज साहब ने जब आपको दोषी करार दिया तो मेरी बात सुनिएगा, जज साहब ने आपको दोषी करार दे दिया तो जरूरी नहीं है कि आपको सेंटेंस सजा मंडे को सुनानी है। तो जज साहब बोल सकते हैं आप दोषी करार हो गए हो, आपको 2 4 5 10 दिन के बाद कभी भी हम आपको सजा भी सुना देंगे। तो that is called what? That is called what? The conviction and sentence, and that is civil case and the criminal case. Is that okay with you? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कन्विक्शन बेसिकली कब होता है? कन्विक्शन तब होता है जब क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस होता है। नॉर्मली हमने देखा है कि क्रिमिनल केस के अंदर क्या होता है? कन्विक्शन होता है, सिविल केस में डिक्री आती है। क्या इतनी बात समझ में आ गई? देखो मैं आपको कहां लेके जाना चाहता हूं, आप मेरी बात समझना जरा, where I will lead you, ध्यान से सुनिए। अब आप मुझे बताओ जल्दी से, क्लोज जी क्या कह रहा है? अब आप है ना न्यू प्रोविजन 188 के अंदर बात कर रहे हैं। अब आप मुझे बताओ 188 के अंदर पहले क्या लिखा था? पहले क्या लिखा था? Punishable with imprisonment और फाइन। तो मुझे बताओ पहले तो बच्चों ओल्ड में तो लिखा था पनिशेबल विद फाइन, यानी ये पहले क्या था? क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था। और आप मुझे बताओ अगर क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस है तो आपको क्या किया जाता है? कन्विक्ट किया जाता है। अब अभी आप अमेंडमेंट छोड़ दीजिए, अभी हम अमेंडमेंट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, लीव the amendment. अभी आप देखो सेक्शन 188 में पहले क्या लिखा था, तो पहले लिखा था कि आपको जेल की सजा होगी और आपको फाइन लगेगा। अब आप मुझे बताओ ये क्या था? क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था। तो जब ओल्ड प्रोविजन था तो लिखा था he has been convicted, तो प्रोविजन सही जा रहा था। सर आप कन्विक्ट कब करते हो? क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस के केस में। कन्विक्ट कब करते हो? क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस के केस में। मेरी बात समझो ध्यान से, Criminal non compliance. अब आप मुझे बताओ जल्दी से, अगर कोई भी व्यक्ति सेक्शन 180 ओल्ड के अकॉर्डिंग कोई भी व्यक्ति अगर 188 में कन्विक्ट होता है तो वो डायरेक्टर बनने से डिस्क्वालीफाइड है, ये क्लोज जी कह रहा है। Is that okay with you? और पहले क्या कन्विक्ट हो सकता था? यस। अब ये है पॉइंट। आप मुझे बताओ पहले अमेंडमेंट से पहले, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 से पहले क्या कोई भी व्यक्ति सेक्शन 188 में कन्विक्ट हो सकता था? यस, सेक्शन 188 के अंदर कन्विक्ट हो सकता था, क्योंकि पहले सेक्शन 188 क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था और कन्विक्शन क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस के लिए ही होती है नॉर्मली। लेकिन सर क्या ये वाला प्रोविजन अब डिलीट हो गया? Yes sir. अब आप मुझे बताओ न्यू प्रोविजन क्या आ गया? लाइबल टू पेनल्टी और लाइबल टू पेनल्टी। तो अब आप मुझे बताओ ये क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस है या ये सिविल नॉन कंप्लायंस है? ये सिविल नॉन कंप्लायंस है। और आपसे मैं पूछता हूं अगर बच्चों ये सिविल नॉन कंप्लायंस है, आप मुझे सब बताएं if it is a civil non compliance concept, अगर ये अब 188 के अंदर अमेंडमेंट आ गई है तो क्या कोई भी व्यक्ति अब सिविल नॉन कंप्लायंस के अंदर क्या 188 के अंदर कन्विक्ट हो पाएगा? नो। क्या उसके ऊपर पेनल्टी लग सकती है? Yes, he is liable to penalty. Yes, liable to penalty, penalty तो लग सकती है लेकिन वो कन्विक्ट नहीं हो सकता। कन्विक्ट क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इंप्रिजनमेंट वगैरह तो खत्म कर दी। पहले क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, वहां पे कन्विक्ट हो सकता था, लेकिन सर अब तो लाइबल टू पेनल्टी है तो पेनल्टी लग सकती है लेकिन कन्विक्ट नहीं होंगे आप। तो सर पहले 188 में आप कन्विक्ट हो सकते थे, बट अब तो अमेंडमेंट के बाद आप 188 में कन्विक्ट नहीं हो सकते। तो मुझे बताओ लॉ मेकर ने जो क्लोज जी लिखा हुआ है, he has been convicted of an offence dealing with the RPT in the last 5 year, क्या आफ्टर अमेंडमेंट मैं पूछता हूं क्या कोई भी पर्सन क्लोज जी के अंदर अब क्या कन्विक्ट हो पाएगा? Answer is no. क्या वो सिर्फ पेनलाइज हो सकता है? यस। तो कन्विक्ट तो हो ही नहीं सकता, पेनल्टी लग सकती है। तो मेरा सवाल है क्या ये क्लोज जी इरेलीवेंट हो गया है? क्या ये क्लोज जी का अब कुछ कॉन्सेप्ट बचा है या नहीं बचा है? एंड I would say अब यहां पर <coughs> मुझे लगता है ये क्लोज जी के अंदर एक अमेंडमेंट आनी चाहिए। ये क्लोज जी के अंदर मुझे ऐसा लगता है एक अमेंडमेंट आनी चाहिए। लॉ मेकर को यहाँ पे एक अमेंडमेंट करनी चाहिए। Situation 1, that is my suggestion कि he has been convicted of offence, इन शब्दों को हटा देना चाहिए, इन शब्दों को हटा देना चाहिए। यहां पे लॉ मेकर को एक अमेंडमेंट करनी चाहिए। 164 सबसेक्शन 1 क्लोज जी में क्या अमेंडमेंट करनी चाहिए? हैज बीन कन्विक्टेड, कन्विक्टेड शब्द को हटा के लॉ मेकर को यहां पे लिख देना चाहिए if any person liable to penalty, अगर उसके ऊपर पेनल्टी इंपोज हो गई, पेनल्टी इंपोज हो गई अंडर सेक्शन 188, तो सर आप डायरेक्टर बनने से डिस्क्वालीफाइड है। या तो इसको अमेंडमेंट ला दी जाए, या फिर अगर अमेंडमेंट नहीं ला सकते तो सर एमसीए को यहाँ पे क्लैरिफिकेशन दे देनी चाहिए। यहाँ पे एमसीए को एक क्लैरिफिकेशन दे देनी चाहिए। और क्लैरिफिकेशन क्या दे देनी चाहिए? क्लैरिफिकेशन ये दे देनी चाहिए कि कन्विक्ट अगर कन्विक्ट है तो हम यहाँ पर कन्विक्ट इंक्लूड पेनल्टी, या तो एमसीए को ये नोटिफिकेशन क्लैरिफिकेशन दे देनी चाहिए कि इस क्लोज के लिए हम कन्विक्शन को पेनल्टी, कन्विक्ट इंक्लूड या कन्विक्शन इंक्लूड पेनल्टी, या फिर सिचुएशन 3 थर्ड रिकमेंडेशन, या फिर लॉ मेकर को क्या करना चाहिए, बोल देना चाहिए क्लोज जी ओमिट, अब इसका कोई रेलिवेंस नहीं बचा है, क्लोज जी is omit, कोई रेलिवेंस नहीं बचा। अगर इन तीनों में से आप कोई भी एक काम नहीं करते, law maker, dear law maker, अगर आप इन तीनों में से कोई भी एक काम नहीं करते तो ये क्लोज जी मुझे लगता है लोगों में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। Are you getting my point? दोस्तों ये तो हो गई लॉ मेकर की बात कि लॉ मेकर को क्या करना चाहिए, लेकिन आप बोलेंगे हम क्या करें सर पेपर में, भाई तुम्हें कुछ नहीं करना। पूछो क्यों? जब लॉ मेकर ही कुछ नहीं कर रहा तो तुम क्या कर लोगे? लॉ मेकर ने कुछ नहीं किया, ICSI ने कुछ नहीं किया, तो तुम क्या करोगे? तुम कुछ नहीं करोगे। सेम टेप कराओ पेपर में जो मैंने सिखाया है आपको, तो उस पेपर में लिख करके आना है, पेपर में ये लिख कर आना है। पहले क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, अब सिविल नॉन कंप्लायंस हो गया है, और ये सिचुएशन, ये पेनल्टी लग गई है। आपको ज्यादा लॉ मेकर बनने की जरूरत नहीं है। फिर सर मैंने क्यों बताया? भाई मैं तो बताऊंगा ही, और कौन बताएगा? That is so simple. Hope you understand. मजाक की अलग बात है, लेकिन मुझे लगता है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। 188 पहले क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, इसलिए आप उसमें कन्विक्ट हो सकते थे, तो 164 1G का रेलिवेंस था, लेकिन अब वो criminal non compliance civil non compliance में कन्वर्ट हो गया है। तो सर अब क्लोज जी का कोई रेलिवेंस नहीं बचा है। तो सर यहाँ पर या तो अमेंडमेंट लाके उस कन्विक्ट को बोल दो कि yes that is something has been convicted को हटा के लाइबल टू पेनल्टी वाला लिख दो, या फिर अमेंडमेंट नहीं करना चाहते एमसी क्लैरिफिकेशन दे दे, या फिर पॉइंट जी इस क्लोज जी को ओमिट कर दे। तो कुछ तो करो, एक काम तो कर दो यार। और पेपर में आपको कुछ नहीं करना, आप ज़्यादा लॉ मेकर मत बन जाना। 188 के ऊपर क्वेश्चन आया, सुनो सुनो हम बताते हैं, हमारे सर ने कुछ बताया हुआ है, ऐसा कुछ नहीं करना तुम्हें, तुम्हें ज़्यादा लॉ मेकर नहीं बनना, तुम जैसे हो ना वैसे रहो, वैसे ही पास होना है। ज़्यादा हीरो बनोगे ना तो एग्जामिनर बोलेगा इसको तो हमसे भी ज़्यादा आता है, ऐसे फेल करो। तो ज़्यादा हीरो नहीं बनना है। एनीवेज, उफ 188 RPT। Anyways sir आगे बढ़ते हैं। सर 188 के ऊपर हमने बात कर ली है। Now section 204, अरे मेरा फेवरेट है ये तो, 204 सेक्रेटल ऑडिट। तो सर you know that कुछ कंपनी को सेक्रेटरियल ऑडिट करना है, और सेक्रेटरियल ऑडिट करना है तो 204 को फॉलो करना है, और अगर 204 को फॉलो नहीं किया तो PCS shall be punishable with fine so much, criminal non compliance. लेकिन अब क्या लिखा है, company officer of the company और company PCS who is in default shall be liable to penalty of 2 lakh rupees. तो can we से अगर आपने 204 को कॉन्ट्रावीन किया तो company officer in default and practising company secretary, ये तीनों के तीनों what liable to what penalty, liable to what penalty, what 2 lakh rupees. तो again criminal non compliance converted into civil non compliance, and this is again an example of decriminalisation of fine penalty. Anyways 232, अरे वाह भाई वाह, क्या नाम आ गया, मर्जर अमलगमेशन।
और मर्जर अमलगमेशन की जब बात आती है तो दिल से एक लाइन निकलती है, एक कंपनी चार लोगों के साथ कर सकती है क्या? Compromise and arrangement. और चार लोग कौन है? Member, class of member, creditor, class of creditor. तो that is all about section 232। और क्या बताऊं अभी सेक्शन के बारे में। और सर मर्जर क्या होता है? एक्स लिमिटेड, वाई लिमिटेड। और सर ये कंपनी इसमें मर्ज हो रही है, कौन सी किस में मर्ज हो रही है? अबे ये पेन ही नहीं चलता हमारा, तो एक्स लिमिटेड वाई में मर्ज हो रही है भाई। अच्छा, जो कंपनी मर्ज होती है उसे बोलते हैं ट्रांसफरर कंपनी, और that is transfer company. एक सवाल आप लोगों से, क्या कोई बता सकता है, क्या कोई एक छोटा सा सवाल बता सकता है, अगर एक्स वाई में मर्ज हो रही है तो 232 और 230 ये सेक्शन किसको कंप्लाई करने पड़ते हैं, एक्स को या वाई को? एनीबडी? तो लिखिएगा दोनों कंपनी को कंप्लाई करने पड़ते हैं। तो इन that very case अगर आपने किसी भी कंपनी ने 232 सेक्शन का कॉन्ट्रावेंशन किया तो क्या लिखा हुआ है? Company and every officer of the company who is in default shall be liable, liable to penalty. फिर आ गया है, कितने पैसे लगेंगे? 20,000 रुपये। And where the failure is continue, तो पहला फाइन कितना है? 20,000, और फिर डेली फाइन कितना है? 1000। सच फिर subject to and maximum limit कितनी है? 3 लाख। लो सर टेप लो। तो that is all about section 232। And definitely पहले क्या लिखा था? पनिशेबल विद फाइन, और इतना तामझाम पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ओमिट हो गया भाई, ये ओमिट हो गया तो क्यों पढ़ रहे हो? क्या पढ़ना है, जो नया प्रोविजन है वो पढ़ो ना, पीछे वाले में क्यों दिमाग मार रहे हो। 232, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। 247, section 247, it deals with the registered valuer. Again ICSI के नए सप्लीमेंट में ये सेक्शन नहीं डाला, बट मैं करा देता हूँ। You know registered valuer, you know, और रजिस्टर्ड वैल्यूअर को 247 का कॉन्ट्रावेंशन नहीं करना है, और अगर वो करेगा तो such registered valuer shall be liable to penalty of 50,000 rupees. Registered valuer, companies act में अलग अलग जगह कुछ अलग अलग जगह शेयर की, एसेट की वैल्यूएशन करनी पड़ती है। वो वैल्यूएशन कौन करता है? रजिस्टर्ड वैल्यूअर। कौन से सेक्शन में? 247 में। 247 में पहले लिखा था, और अगर रजिस्टर्ड वैल्यूअर वैल्यूएशन करेगा तो 247 का कंप्लायंस करेगा। अगर वो रजिस्टर्ड वैल्यू 247 का कंप्लायंस नहीं करेगा तो उसके ऊपर पनिशेबल विद फाइन इतना इतना था। लेकिन इनको हटा के अब क्या लिख दिया है? Such registered valuer if contravene section 247 he is liable to penalty of 50 यानी 50,000 रुपये। आगे बढ़ते हैं sir, section 450। Section 450 residuary penalty section already discuss, ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं in full detail in the last class, उसे देखिए। और that is all about the fine penalties. अगर आपको पता हो, अगर आपको याद हो, ये सारी के सारी फाइन पेनल्टीज मैं आपको करा चुका हूं। दुनिया भर की अमेंडमेंट देखिए, ये सारी अमेंडमेंट मैंने आपको एक एक करके करवाई है, और मैंने आपको ये सारी कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 जो भी है उसकी सारी मैंने पेनल्टीज आपको बता दी है। अगर आपने ये मेरे 4 लेक्चर फाइन पेनल्टीज के रिगार्डिंग ये जो जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, अगर आपने ये देख लिए हैं तो मैं आपको बता दूं कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अंदर जितनी भी अमेंडमेंट है वो 90% आपकी कंप्लीट हो गई है। यानी we have completed 90% of companies amendment act 2020, क्योंकि मैं बता चुका हूं कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 में 90% जो अमेंडमेंट है वो पेनल्टी, फाइन, इंप्रिजनमेंट रिलेटेड है।
और मैंने आपको फाइन पेनल्टी चार तरीके से करवाई। पहली कि कहाँ पे पेनल्टी रिड्यूस हुई, दूसरी कहाँ पे इंप्रिजनमेंट हटा फाइन रहा, तीसरा कहाँ पे that is fine और इंप्रिजनमेंट पूरा डिलीट हो गया, चौथा डीक्रिमिनलाइजेशन। और इन चार क्लासेस में मुझे लगता है कि बहुत कुछ आपको सीखने को मिला होगा। Is that okay? क्या अमेंडमेंट बच्चों खत्म हो गई है? नो सर, अभी और भी अमेंडमेंट आनी बाकी है and all those amendments will discuss in the next class. Thank you very much.